महरिभक काये और देवता चित्तन दरए हनुमत से इस सर्व सुख करे संकट हरे भिखे सब पीरा जो सुनीरे हनुमत बलवीरा जय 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 हनुमान गुसाये प्रिपा करो गुरु देवकिना जो सक बार पाठ कर कोई छोते बंदि मास पोई जोय पड़े हनुमान चाहिशा ओई सित्ति साथी गौरीश्णा तुलसी नास सदाह विचेरा जीजे नाथ रदय महंदेरा भवनत नय संकत हरनन मंगल पूरईरो राम लाथन शीता सहिते रदय मसो फिर्भो सियावर राम चंड कीजे बजराम राम राम सिताराम राम बजराम राम सिताराम राम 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 सिताराम राम बजराम राम राम सिताराम राम बजराम राम सिताराम राम बजराम राम राम सिताराम राम बजराम राम राम सिताराम राम बजराम राम सिताराम राम बजराम राम सिताराम राम बजराम राम सिताराम राम बजराम राम राम सिताराम राम जब तक रहेगे जित के पुरसात ना होगे कुछ का बच्छे तुस समय शान कलो रेम करलो गुरु देन से रेम करलो नारायन से हजराम राम राम सिताराम राम राम हजराम राम राम सिताराम राम हजराम राम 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 सिताराम हजराम राम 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 मेरे राम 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 हजराम राम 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 मेरे राम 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 हजराम राम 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 हजराम राम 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 करू आते जाते बाबा मैं तुम को प्राम करू तारिफ तेरी इतली है दिल से, तारिफ तेरी इतली है दिल से, आई है लफ में तन के कवाली, फिर्म उर्वाने, योगी जी बापा, आया है तेरे दर पे सवाले, छोड़ वाले आचो बड़ वाले जोगी बापा, आया है तेरे दर पे सवाले, आचो बड़ वाले शाई बापा, आया है तेरे दर पे सवाले, नर पे सवाले बाबा, नर पे सवाले चोपड़ा वाले योगी जी बाबा आया है तेरे दर पे सवाले तुहारी वाले योगी बाबा आया है तेरे दर पे सवाले तुहारी वाले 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 योगी जी बाबा आया है तेरे दर पे सवाले तुहारी वाले वाले योगी जी बाबा आया है तेरे दर पे सवाले तुहारी वाले योगी जी बाबा आया है तेरे दर पे सवाले झाले योगी ऑना माले योगी जी बाबा आया है। झाले वाले वाले योगी जी बाबाद कर दो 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 मेरे गुरुदेव आजाओ मेरे नारा यार आजाओ मेरे गुरुदेव आजाओ मेरे गुरुदेव आजाओ मेरे नारा यार आजाओ मेरे गुरुदेव आजाओ मेरे नारा यार आजाओ मेरे गुरुदेव आजाओ मेरे भगवात आजाओ मेरे गुरु नारा यार नारा यार सद गुरु नारायन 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 सजातो घर पबुल शर्षा सजातो घर पबुल शर्षा सजातो घर पबुल शर्षा मेरे नारायन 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 नारा जाओ मेरे गुरु देव आजाओ मेरे गुरु देव आजाओ मेरे नारायन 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 नाराध आजाओ मेरे गुरु देव आजाओ मेरे आया आजाओ, मेरे गुरु देव आजाओ, मेरे गुरु देव आजाओ कुरूर मिला तो सब पुष मिला और मिला ना कोई दाना उनलक्ष में वो तो पापी जन के घर में हो तेरे बाद बाद आजाओ मेने गुरू देव आजाओ मेरे गुरू देव आजाओ मेरे बुरू देव आजाओ मेरे बाद बाद आजाओ मेरे बुरु देव आजाओ, मेरे बजवत आजाओ मेरे नगायूर आजाओ, मेरे भगवात आजाओ मेरे बुरु देव आजाओ, मेरे बजवत आजाओ मेरे नगाय आजाओ, मेरे नगाय आजाओ मेरे नगाय आजाओ, मेरे नगाय आजाओ मेरे नगाय आजाओ, मेरे बुरु देव आजाओ, मेरे बुरु देव आजाओ मेरे नगाय आजाओ, मेरे नगाय आजाओ, मेरे बुरु देव आजाओ मेरे नगाय आजाओ, मेरे नगाय आजाओ मेरे नगाय आजाओ, मेरे नगाय आजाओ मेरे नगाय आजाओ हुआ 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 है जननात्यस्वरस्वति लगे शुक्र ग्रहस्पति निच्चैत्यामस्पति प्रवार्टते गुरु भ्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरह गुरु शक्षात परप्रह्मु तस्मै स्रेवु प्रवे नमह लोकाधिरामं रनरंगधीरं राजीव दित्रं रगुव शनाधं आरण्य लूपं करुना करंतं स्रिलाम चंदरं सरनं प्रपत्य मनोजवं मारुत तुल्य वेगं जितेंद्रियं बद्धिमतां बरिष्ठं वातात्मजं वानर य॥्थ मुख्यं स्रिलाम दूतं सरनं प्रपत्य वसुदे वसुतं देवं। कौं सचानूरमर्धनम दीवकी परमानंदम् प्रुष्णं वन्दे जगत गुरुम् करार विंदे नपरार विंदं मुखार विंदे दिरिवेशयंतं वतस्य पत्रस्य पूते शयानं बालं मकुंदं मनसास्मरावि सिक्रूष्ण गुविंद हरे मुरारी एनात नारायन वास देव जिहवेकि बसवामृतमेत देव गुविंद दामो दर्माध देवेशी पृष्ण गनेया लाल देए श्री राम चंद्र भगवान कीजे श्री हनुमान जी महराज कीजे श्री सद्व गुरू देव कीजे श्री नारायन भगवान कीजे श्री भागवत भगवान कीजे ओ, नमा कार्वती पतहे हर, हर महाले श्री कुष्ण गोविंद आरे मुझारी थे नात जारायन वाशुदेवा स्वी विष्ण गोविल्द अवे उलारी थे नात जारायन वाशुदेवा स्वी प्रुष्ण गोविल्द अवे मुलारी ए नात नारायन वासुदेнов वी कृष्ण दोलिंड रये मौदावरि ए नात नारायन वासुदेंद कृष्ण दोलिंड थ्थे मुदावरि देगा ते नारायन वासु देगा ते नारायन वासु देगा नारायन वासु देगा ते नारायन वासु देगा नारायन वासु देगा ते नारायन वासु देगा स्री प्रोष्णा गोविंदा थारे मुदादी प्रेनात नारायन वासु देवो प्रिष्णा गोविंदा थारे मुदादी प्रात नारायन वासु देवाद। प्रोष्णा देवो प्रुष्ण गोविंद हरे मुरादी थे नाथ नारायन वासुदेवा प्रुष्ण गोविंद हरे मुरादी थे नाथ नारायन वासुदेवा प्रुष्ण गोविंद हरे मुरादी थे नारायन वासुदेवा प्रुष्ण गोविंद हरे मुरादी थे नारायन वासुदेवा शाष्टांग दंडवत करके ग्यान गंगा का प्रारंभ करें भगवान की अहेत्व की कृपा है जो भागवत भगवान की शितल छाया में हम सब विश्रान्ती पा रहे हैं भगवान का पुनित नाम हरी अनन्त हरी कथा अनन्त अनु अनु में व्याक्त जर्ले जर्ले में व्याक्त वो हरी तत्व है ये ब्रह्मान्ड में ऐसी कोई जगह नहीं है जहां भगवान नहों हमारे संत लोग चलते हैं तो जर्ष्टी पुरिथ्वी पर रखते हैं माला करते हैं चलते चलते लेकिन जर्ष्टी कहां रखते हैं पुरिथ्वी क्यों एक सुक्ष्म जन्तू अगर पैर के नीचे आ गया महादोश महाप लगेगा जानते हैं संत अनु अनु में इश्वर व्याप्त अनु अनु में व्याप्त वो है भगवान राम चरित्मानस में गोष्वामी जी प्रमान देते है भगवान कौन चौवीस अवतार लेकर परमात्मा मृत्य लोक में आए निराकार साकार हुआ निर्गून सगून हुआ भगवान चौवीस अवतार लेकर आये अपनी सर्व व्याप्ता का दर्शन कराया मैं हर जगा हूँ मैं हर जगा हूँ डुंडता था फीरता था एक सुफी संत का शब्द है मैं हरी को डुंडता था कोई जब करता कोई स्वाध्याय करता कोई तप करता कोई तिर्था चन करता डुंडता था फीरता था तस्वी के दाने दाने में तस्वी माने माला जैसे माला घुमाते ने आपने डुंडता था फीरता था तस्वी के दाने दाने में लेकिन जर्रे जर्रे में खुदा था, ये मुझे मालूम न था, जर्रे जर्रे में भगवान है, मैं तो माला लेकि दुन्डता था मालिक को, दुन्डता था, फिरता था, तस्वी के दाने दाने में, लेकिन जर्रे जर्रे में खुदा था, ये मुझे मालूम न था, सोचा था दुनिया में बनाऊंगा में बंगला मन मरे माया मरे मर मरे जाई शरीर आसात्रिष्णा ना मरे कहे गए दास कभीर सोचा था दुनिया में बनाऊंगा में बंगला लेकिन मेरा आखरी मुकाम कबरस्तान था ये मुझे मालूम न था सोचा था दुनिया में मैं बनूंगा दुलहा अर्मान की ये थे कि मैं दुलहा का रूप सज कर जाओंगा कन्या को ब्याह के लियाओंगा सोचा था दुनिया में मैं बनूंगा दुलहा लेकिन मेरा आखरी पोशाक कफन था ये मुझे मालूम न था दूनता था फिरता था तस्वी के दाने दाने में लेकिन जर्रे जर्रे में खुदा था ये मुझे मालूम न था कहां नहीं भगवान हृरी व्यापक सरवबत्र समाना हरी अनन्त हरी कथा अनन्त इसकी था कौन पा सकता भगवत तत्वका इश्वरिय तत्वका रत्ती भर भी अनुभव होगा दुनिया बदलेगी अभी तो कुछ मालूम नहीं हमको और आपको भगवान क्या है उसका रूप क्या है लाखो लोग चार धाम जाते है कुछ महत्व वहां का जो महत्मे है नहीं जानते फिर भी जाते अगर रत्ती भर महत्मे पता चला कि केदारना की उठपती कैसे हूँ बदली भगवान कैसे आए इसका महत्मे अगर मालूम पढ़ जाएगा तो हजार गुना लगाओ बढ़ जाएगा भगवान से प्रिती और बढ़ जाएगा भगवान से माया और लग जाएगा तो अनू अनू में व्याप्त परप्रम्व परमात्मा को अपने व्यक्टिकत जीवर में कैसे प्रगट करना वो सिखाता है सास्त्र भागवत इसलिए भागवत परमहन सों की संहीता अउधुतों की संहीता अनू अनू में व्याप्त परमात्मा को कैसे अपने जीवर में प्रगट करना उसकी चीती सत्ता का कैसे अनूभव करना वो तो है ही है उसका स्पंदन उसका वाइबरेशन उसकी अनुभूती उसकी हाजिरी मैं हूँ तेरे पास पल पल बता रहा है वो हम और आप देख नहीं रहे काबू में अपना मन नहीं तो ध्यान क्या करे तेरी आखे न करे इसका दिदार तो भगवान क्या करे वो तो है तुम देखो कि न देखो वो तो है शकल जगत में व्याप्त चना चरु में व्याप्त अनु अनु में व्याप्त अगर ये परमात्मा का रत्ति भर अनु भव साकार हुआ अश्वात अनु भुति में आया कि भगवान कौन ये निराकार रूप में आया हुआ तेज का फिंड है क्या जिंदगी बदल जादी हे नाथ तेरी अकलित माया तेरा बेद किसी ने न पाया हे नाथ तेरी अकलित माया तेरा बेद किसी ने न पाया हे प्रभू तेरे रहस्य को कौन जान सकता तेरे भेद को कौन जान सकता ये नाच तेरी अकलित माया, तेरा भेद किसी ने न पाया जो समझा वो हुआ दिवाना, रत्ती भर्वी समझ में आने लगेगा तो घर छुटेगा, संसार छुटेगा, आसत्ती छुटेगी, माया के बंधन छुट जाएंगे ये छोड़ना नहीं पड़ता है, छुट जाता है, सहाज जो समझा सो हुआ दिवाना, कौन मुरख, कौन डाया तुझसे मिलिया सबसे बिगड़ा, कैसा रंग जमाया नाथ तेरी अकलित माया, तेरा भेद किसी ने न पाया वो भगवान जो रहस्च से भरे है उसको जीवन में कैसे उजागर करना, वो परमात्मा की चीती सक्टी को अपनी व्यक्तिकत जीवन की रेखा कैसे बना देना ये बताता है भागवत, कि बल परिक्षित राजा के लिए भागवत का निर्मान नहीं होगा, परिक्षित तो खाली निमीत, निमीत थे जंगल में गए बोले परिक्षित राजा शिकार करने के लिए, अश्व के उपर शवार होकर शिकार करने के लिए गए, मध्यानकाल का समई हुआ, सुरिय नारायंक, बहुत तपने लगे और परिक्षित को प्यास लगी, जल डुनने लगे जंगल में, कहीं जल नहीं मिला, अचानक द्रश्टी दूर कुटिया पे पड़ी परिक्षित ने सोचा, ये कुटिया में कोई नहीं कोई तो होगा, गए राजा परिक्षित, वहां देखा, तो रिशी समाधी में बैठे है अब जो समाधी में चला गया, उसे क्या मालूम बहार क्या हो रहा है राजा कुटिया में गया, महात्मा समाधी में है, राजा ने जल मागा, ये महात्मा जी, मैं इस रहियत का राजी भी हूँ, मैं यहां का सत्ता दिस राजा हूँ, मेरा नाम परिक्षित, शिकार करनी के लिए जंगल में आया था, मद्ध्यान काल हुआ, मुझको प्यास तो राजा ने जल्की मांग की लेकिन रिशी समाधी में कुछ पता नहीं मेरे आश्रम में 25-30 साल पहले गंगा सागर से एक संता है बहुत अधभुत संत और हम और आप छोड़ा विश्यांतर करता हूं हम और आप बहुत भाग्यशाली है ये चोपड़ा निवासियों का भाग्य है ये खेडा की जंता का भाग्य है कि बड़े बड़े संत अपनी भूमी पर आ रहे है तपस्वी संत उग्रता से रहने वाले संत हमारा और आपका भाग्य पलटने के लिए हमारा और आपका दरद निकालने के लिए ये संत बिन बुलाए आ जाते ये हमारा और आपका भाग्य है नसीब है साधू का दर्शन तो आज अपनी कथा में भरूज करजन से अती उग्र तपश्वी है इनकी इनकी तपस्या का कोई शब्द में वर्नन नहीं है देह दमन करके आत्मा को फृष्ट कर दिया बाबा धी ले ऐसे हमारे वंदनिय कोटी-कोटी वंदनिय स्री भोलागिरी बाबा यहां पदा रहे है मैं इनके चरुणों में डंडवत करता हूं गुपाल दाज़ी बाबा के चरुणों में भी डंडवत करता हूं और दियुकुमार दाज़ी बाबा के चरुणों में डंडवत करता हूं जहां ब्रह्मा विष्टु महेस आ गए वहां कुछ पुछना ही नहीं ये तिनो भ्रम्मा विष्टु महेश पिछले तीस साल हुए इनकी उर्ध्व बाहु की तपस्या है इनको उर्ध्व बाहु बोलते बहुत गहरा राज है भगवान डत्तात्रे ने ये तपस्या की थी कोई साथू अजान बाहु होते है जो खड़े हो जाते है तो ये हाथ उनके गुटनों पे आ जाते इतना लंबा हाथ होता और गुटनों पे उनके हाथ स्पर्स कर जाते उसको बोलते अजान बाहु और भगवान डत्तात्रे ने जब भगवान डत्त की बात दो मिनिट अडवान दतात्राइका सुमिरन करो हरी ओमता साता जै गुरु दाता हरी ओमता साता जै गुरु दाता हरी ओमता साता जै गुरु दाता हरी ओमतासाता जै गुर्दाका हरी ओमतासाता जै गुर्दाका हरी ओमतासाता जै गुर्दाका प्रमा विष्टु महेश का एकी करन्ट हरी ओमतासाता जै गुर्दाका हरी ओमताद से गुर्दाका हरी ओमतास जै गुर्दाका भी ओमतासाता जै गुर्दाका हरी यो मताशत जै गुरु रखत प्रिगुनात्मिक स्वरूप जिसमें उत्पत्ति पालन और लए ये तीनों का जहां मिलन हुआ उसको बोले अन्सुया की कुटियावे भगवान का जन्म हुआ और वो दत्त भगवान ने जो उग्र साधना उर्दवाहु की की थी इसके बाद लगबग भारत में किसी संत का ह हमारे भोलागेरी बाबा पिछले 30 वर्ष भीत गया ये हाथ उंचा ही है उर्दवाहु है उर्दवाहु है उर्दवाहु इतना देह धमन करना उर्दवाहु है भगवान दत्त से बात कर रहे हैं कितना बड़ा भग्या है हमारा एक बोले पुरे वर्ल्ड का जो रेकॉर्ड बनता है उसका एक फुस्तक है अमेरिका में और दुनिया की किसी भी कोडे में कोई भी बड़ी बस्तू गटित हुवी आश्चरिय से भरपूर घटना गटित हुवी तो उस फुस्तक के अंदर उसका record किया जाता है तो बाबा जी का परिक्षन करने के लिए वो टीम आई पंदरा दिन रुकी रिसर्च कर रहे वो लोग रात्री के समय में कहीं बाबा जी का हाथ नीचे आ गया कहीं इदर उदर पर्ष हो गया लेकिन ये जड़ मती को क्या पता इनके चोले में कौन है ये कौन है क्या पता इसको ये कौन है क्या पता वो रिसर्च करते रहे दिन पे दिन गुजरते गए अंत में पूरी दुनिया का जो record वाला पुस्तक है उसमें लिखना पड़ा कि आज भारत की दोसो करोड की जन संख्या में ऐसा कोई आत्मा है जो वर्सों से उर्ध बाहू हो बापु जी का इसमें नाम आया बाबा जी का नाम आया कि बोला गिरी बाबा है जो उर्ध बाहू ऐसे उग गिरत पश्वी बिन बुलाए अपने यहां पधारे हमारी चौपडा की धर्थी पर पधारे हमारा दिलिव भाई का खेतर में पधारे पूरे आकुल खेना का भाग्य है इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ यह संत लेने नहीं आये देने आये है अब लेने वाला पीछे हटे तो किसका मुकद्द यह देने आये यह लूटेरे लोग है खजाना भरा है लूटने वाला कोई नहीं मिलता संत के पास तो खजाना है कोई लूटने वाला मिले कुछ बटोरने वाला मिले तो ऐसे बंदनिय जिनका खाली श्मरण करने से पाप की निवृत्ति हो जाती है ये दंदी मलिन काया स्वच्छ हो जाती है ऐसे परमपवित्र भगवान हमारे यहां पधारे है तो जीतने भी मेरी कथा सुन रहे है जहां तक मेरी आवाज जाती है अभी पांच दिन और बाकी है यहां बैठा हुआ एक भी आज में ऐसा नहीं होना चाहिए जो संत का दिदार करके नमस्कार न करे रोज जाओ यह दर्शन देने तो आये हैं आपको आप दर्शन से बंचीत रह जाओगे तो जगत के बाप के गुनागार हो जाओगे संत दर्श जिमी पातक टराई पातक नास हो जाता पाप नास हो जाता ऐसे डिब्य संत आये है तो मैं सब को अनुरोद करता हूँ शाम के शमय रोज चार दिन पांस दिन दर्शन करो ये आपके लिए आए है आपके दुख को आपकी विपत्ति को खटम करने के लिए आए है लाब लीजिए ये संत दर्शन देने आए है आज तो बहुत अंदसरद्धा चलती है दुनिया में मैं तीस वरस पहले चोपड़ा आया था और पचीस-तीस साल पहले में ने ज्यान गिंगा शुरू की थी याने इस विश्णार में भक्ति का मूल संत की सेवा का मूल अगर किसी ने लगाया हो तो भगवान ने मेरे भग्य में लिखा है मैं पचीस साल से आ रहा हूं देख रहा हूं भगवान का सच्चा और सात्विक नाम छोड़ कर किसी भी अंधसरद्धा में मत जाओ कोई बोलेगा तेरा ग्रह खराब है तेरा नक्षत्र खराब है मैं यह भी जी करूंगा वो करूंगा यह सब अंधसरद्धा है कोई पानी निकालता है कोई कंकु निकालता है और मैं त अगर आपको चमतकार से नमस्कार करना है तो बोलो मैं बता देता हूं और सच्चा ग्यान लेकर संसार सागर तरना है तो गुरू की गोद में आओ चमतकार में मत फसो अंदसर्दा में मत फसो यह सब वाकी बात तरना है अंबा मत नमस्कार में लागे तो गुजिरत में तो बहुत आती और करूना देखो खली नवरत लिके नवद दिन आती फिर नहीं आती अंबा मत छली जाती त्या लोगो काड़ा चालिस साल पहले एक बापू आये भारत में बहुत चली यहां तो कोई भी कुछ भी करो भारत देश में सब्ता चलता वो बापू ने बोला कि अपनी अपनी घर में से बातल ले आओ बाटल में थोड़ी भभुती डाल के लाना और फिर मैं फुक मारूँगा वो भभुती पी जाना तुमारा अकल्यान हो जाएगा अरे बाटल खुट गई दुकान में बाटल नहीं मिलती थी हज्यारो बाटली निकल गई सब लेके जाते थे इस सब अंधस्रद्धा बिलकूल स्रद्धावान बनो उरजावान बनो निश्ठावान बनो मदारी का चमतकार खेल देकर शाकाशित मत हो एक मूल को पकड़ो जिसने मूल डाला है भक्तिका उसको छोड़कर दूस्रे में जाएगे गुरु द्रोही गुरु द्रोही मल मुत्र विष्ठा का किडा बनता हैं एक को पकड़ो और पकड़ा तो अंतिम सास तक छोड़ो मत छे मईना इनको मानते छे मईना इनको मानते छे मईना इनको मानते इसमे निष्ठा कभी परिपक्व नहीं होती अपनी व्यक्तिकत निष्ठा को परिपक्व करने के लिए एक मुल को पकड़ के रखो छोड़ो ही मत काम ओही नारी पियारी जिमी लोभी के प्रिय जिमी दाम, जिमी रगुनात निरंतर प्रियलाग हो महरा, जम कामी व्यक्ति को नारी अच्छी लगती, लोभी को पैसा अच्छा लगता, अहंकारी को प्रतिष्ठा अच्छी लगती, ऐसे है रगुनात जी, मैं आपके चरण कम अलका दास बनू आप मुझको इतना फ्रिय लगे है। काम ही नारी प्यारी जी मी लोभी के प्रिय जी मी डाम। क्या अंजसर द्धा में जाते हो। तो बायात का खेले, मदारी का खेल अरे सच्या बनो, सच्ची रहा पे चलो न जो साथ्विक है जो आदी अनादी से रिशी मुनियों ने गाया है जो पिछले पांच जार वरत से जिसका बयान होता आया है भारत देश में ये है गीता, ये भागवत, ये रामायन, ये साधु और गुरु की परंपरा, उसको पकड़ के रखो, अंजसर दा में मज जाओ तो ऐसे हमारे भुलागिरी बाबा पधारे है, मैं सब को अनुरोज करता हूँ, पांच दिन बाकी है आओ संध्या के समय बाबा जी का, आशुरवाद लो, दुआ लो, जहां दुनिया की हर दवा हार जाती है, वहां दुआ जीत जाती है हर वस्तु हार जाती है वहां किसी सच्चे साधू की दुआ काम कर जाती है तो दुआ देने वाले आपके वहां आए आप जरूर दर्शन करो यह पांच दिन में जितनी जहां तक मेरी आवाज जाती कोई बाकी नहीं रहना चाहिए रोज आओ दर्शन करो पांच दिन के बाद ये हंस ऐसे उट जाएंगे वापिस कभी नहीं आएंगे ये कभी नहीं आएंगे मैं तो भरस में एक दो बार आता हूं लेकिन ये संत भगवान कभी नहीं आएंगे तो ये मौका है आपको मिला जरूर्द दर्शन कीजिए परिक्षित राजा ने जल सोगहि रिशी समाधि में है तो गंगा सागह जो संत आये थे मेरे पफ्सित में वह बोले माहराज एक काम किजिए क्या यहां कि जो ऐपलेटर है इनके पास पर प्मिशन लिए लिए ख्यों मैं समाधि में रहने वाला संत हूं ने ढहें संत्य से आया हूं और मैं समाधि में रहने वाला साथु हूँ, आगे मैंने 10-15 बार समाधी लगाई है, तो कैसे समाधी करना, बोले पहले बुमी का बुमी पुजन होगा, बुमी पुजन होने के बाद खनन होगा, खनन याने खोड़ना, ग्यारा फूट नीचे जाना, ग्यारा फीट खड़ना, पूरा ऐसा चोर अपना की लोटी, नाग नागन का जोड़ा, श्री यंत्र, लक्ष्मी यंत्र, कुबेर यंत्र, वो खड़े में इसान कोपर में खड़ा खोटके गारेंगे, अपने गुरु का दिया हुआ आसन भीचाएंगे, और बोले वो आसन पर में बैठ जाऊंगा, 41 दिन, 41 दिन, 41 मैं इस खड़े में बैठा रहूंगा, समाधी में लिन रहूंगा, मेरे शरीर की उपर, पूरी मिट्टी डाल दो, और पूरा खड़ा भर दो, एक जमीन की रत्ती बर्भी जगा बाकी नहीं रखना, पूरा भर दो मेरे सरीर को, और कोई सच माने की जुठ माने, मैं तो ऐस ऐसी समाधी तीन-चार बर देखा हूं, महराज पुजावी जी करके गुरू के चलणों में से उंकार उठा कर, दंडबत करके चले गए अंडर, डाल दी मिट्टी, रोड़ा, पत्थर डाल के प्यक कर दिया, खाड़ा, जारा फुट का जो खड़ा, पूरा भर दिया, ना स वास लेने की कोई जगा है, न वहाँ हवाँ जाती है, न जल जाता, न अन जाता, क्या भगवान की मस्ती, क्या भगवान की सूर्ता, इसको बोले हरी भजन, इसको बोले प्रभु का भजन, एक दीन, दो दीन, पंदरा दीन, तीस दीन, चालिस दीन, चालिस दीन बरोबर प आप खडडा था, फिर भी नीचे का धूमा बहार आने लगा। वो धूमा बहार फैलने लगा। मिट्टी तो गारी है। धूमा बहार आने लगा। 41 में दिन संध्या के समय पूरी मिठ्टी निकाल दी, संत जैसे गए थे, इनसे भी डबल सक्टी लेकर, उर्जा लेकर, केज लेकर बहारा गए, 41 दिन के बाद, इसको चाहे राज योग बोलो, हट योग बोलो, ज्यान योग बोलो, हुआ कबीरा एक है पनिहारी अनेक, बरतन न्यारे न्यारे भए, पानी सब में एक, चाहे किसी भी रस्ते से जाए, पहुँचना तो भगवान में है, तो पडिक्षित रजा ने जल मागा, महराज मैं प्यासा हूँ, मैं यहां की भुमी का समराथ मुझको जल दो, अब रिशी समाजी में, कौन आया, कौन गया, क्या मागा, दूसरी बार मागा, मात्मा ने जवाब न दिया, तिसरी बार मागा, कोई प्रत्चिप्तर नहीं आ समसाया, उग्रता आई, क्रोधाया, और बहार गए, कुटिया के बहार, और दूर से देखा, तो एक मरा हुआ साप था, जो मर गया ता, दूर गंद बाता था, वो मर हुए साप को लकडी के सहाए, परिक्षित ले आए, कुटिया में गए, कुटिया में गए, क्रोधा तू मेरे पीता के गаले में तुन्हें मरा हुब सर्प ड़ले अर deshalb रिशि पृत्रों को क्रोध हाया जब दिए जिए जव excluding मेरे । Sou ужас यही सर्प चक्षक का रूप लेगा और साथवे दिन तुझको डंस मारेगा और तेरी मुरुत्य हो जाएगी, यह हमारा स्राप है, अब राजा भैवित हो गए, कि मरना, साथी दिन बाकी, कहा जाओ, ऐसा कौन सा तत्व मेरे हाथ में आ जावे, जिन के माध्यम से मेरा दिन स अबर जाए, आने वाली मुरुत्यू टल जाए, मेरा काल निकल जाए, राजा संतों में आये है, ढूंते ढूंते, हजारों संतों के बीच में भगवान सुख दिव जी विराजमान थे, दूर से राजवी ने देखा, गए साष्टांग प्रणाम किया, आंशू के साथ बिन जिसकी मुरुत्यू संमूख हो, महराज इनका कर्तव बताईये, मेरे से बहुत बड़ा रिशी का अफराध हो गया, पुरा वृतान तो राजा ने बताया, पुरा वृतान तो बताया राजा ने, और रिशी पुत्र ने मेरे को स्राप दिया महराज, इसमें से बाहर निकलन का कोई रास्ता, सुगदेव जी परम ग्यानी से, राजवी, एक काम करो, सावधान होकर, मन वचन कर्म की पवित्रता के साथ, आसन लगाओ, मेरे सनमूख, और मेरे मुझ से निकली ही भागवत की संहिता का, प्रत्यक सब्द, स्रवन करो, साथ दिन तक ये कथा चलेगी, र राज ही स्रवन कर, मन वचन का एक वचिक मानसिक सत्मेकता से, तू स्रवन कर, राजा मैं लिख के देता हूँ, तक शक आने से पहले, डन्स मारने से पहले तेरी आत्मा की गती हो जाएगी, तैरा आत्मा मुख्श को उपलप्द हो जायेगा, तू ऐसी भगवान की कथा सु जो दिमान आत्मा वो है, जो मौट की गड़ी को टाल तो कोई नहीं सकता, लेकिन वो गड़ी आवे इनसे पहले, रगुनात का सुमिरन करो, हरी का सुमिरन करो, ताब आजावे, क्या भरोसा? राजा ने आशन लगा दिया, 88 हजार उसी मौनियों के सानीज्य में सुक्देवी जैसे भगवान जैसे, गुरू के सानीज्य में राजवी विराजमान हो गए, और सुक्देवी जी सावधान करते गए, राजा को, और पूरा भागवत चरित्र राजा ने स्रवन किया, आने से पहले राजा की गती हो गई, भगवान की कथा का प्रताप, ये हरी की कथा का प्रताप, ये कोई जादू मंचल नहीं हुआ, ये हरी की कथा, राजा की गती हो गई, शुक्देवी जी बार बार स्रवन करवाते हैं परिक्षित को, सावधान भी करते हैं, राजवी अ उसे निकल जाए तो प्रकूती के उपर उसकी असर हो जाती है प्रकूती बदलने लगती है प्रकूती के जर्रे जर्रे में शान्ती आने लगती है इसलिए हमारा वेद बोलता ज्योहू शान्तिरंतरित्षगो शान्तिही प्रथवी शान्तिरा पाहा शान्तिरो खजयह शान्तिही वानस्पत यह शान्तिर विश्वे देवाहा शान्तिर भ्रम्म शान्तिही सरवक्व शान्तिही शान्तिरे वशान्तिही शामा शान्तिरे धीः पूरी प्रतुर्टी के जर्ले जर्ले में जो सांची का सामराज्य स्थाफित कर दे ऐसी ये जिव्य कथा ए परिक्षित राजन सावधान होकर इसके प्रत्यक्स लोग को स्रवन करो कि पाप नासक कथा है, मृत्यू की घड़ी को टालने वाली कथा है, मौत के मूँ से बहार लाने वाली कथा है अपने किये हुए संचीत कर्म से उबारने वाली कथा, तिरा कैसा भी संचीत कर्म होगा, खाली स्रवन मात्र से नस्ट हो जाएगा सुग्देव जी के चरणों में आज परिक्षित काईक वाचिक मानसिक पवित्रता जारन करकर बैठ गया है, गुरुवर आप उगारो अपने गुरु के स्थान पर बैठाया सुग्देव जी भगवान को और गुरु का परिक्षित करने लगे हम भी दो मिनित गुलु नारायन गुलु नारायन गुलु नारायन乾ुत गुरु नारायाद, करो पुपार करो गुरू बोवीन देख रहे गुरू बोवीन देख रहे गुरू बोवीन देख रहे गुरू नारयन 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 पूरू आयायाया पूरू आयाया हुआ हुआ है यदान के रगल अ, हुआ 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 है। प्रवेशेन प्राज़ नहीं गोर्वु नाराया नաchte falling abdu जीनिज क्पकाने चैर。」 नारायन गुरु मारायन लुरु मारायन श्क्रीव की शावधान करें ये वो दिव्य रस है, ये राजवी ये वो दिव्य कथा है, जो तेरी अमंगल घड़ी को मंगल घड़ी में परिवर्तित कर देगी, ये राजवी, भगवान की कथा का प्रत्यक सब्द, तेरे भाव में रख, तेरे रदई में रदे यस्थ कर, अवतारों की कथा भगवान न सगुन क्यूं हुआ भक्त वस भगवान का प्रगती करन दूसरा कोई कारण नहीं है भगवान इस दुनिया में आउतार लेकर आते गीता का प्रधान स्लोक है यदा यदा ही धर्मश्यो गलाने रभवती भारत संभवावे युगे-युगे हे पार्थ हे अर्जुन में हर युग में आता मेरी शक्ति मेरी उर्जा मेरा बल मेरी क्रिया मेरा कलाप कोई जान नहीं सकता बाकी में आता जरूर हूँ हर युग में भगवान आते क्यों आते ये जगत की विपत्ति को नश्ट करने ये जगत के परिताप को मिटाने संथ और साधूओ की रक्षा के लिए गवमाता की रक्षा के लिए विप्र धैनु सूर संथ हीत लिन्ह मनुज आवतार भगवान का आवतार का यही कारण इश्वर क्यों आते निराकार साकार होता, क्यों? प्रवल प्रेम के पाले पड़कर प्रभू को नियम बदलते देखा अपना मान तले तल जाए, लेकिन भगत का मान तलते देखा राम से अधिक राम कर दासा राम जरूर अधिक है लेकिन इन से भी अधिक है दास इन से भी अधिक है राम जी के चरुण का अनुरागी करने वाला प्रतिपल राम वियोग में आंसू बहाने वाला उसका भगत राम से भी ज़्यादा उशा है इसलिए गाना परता भक्त के भगवान को बार बार बंदना आप इतनी भी साल संख्या में आते हो मेरे को आश्चेरिय होता है कि आप क्यों नहीं गाते गबराते हो गया मेरे से गबराते नहीं हो न मेरे लिए आते हो मेरी कठा सुनने आते हो जरूर गाओ ये गाने के लिए तो साथ दिन मिले हैं आपको फिर साथ दिन के बाल तो वही माया है यही साथ दिन है जो साथ वे दिन जरूर अनुभुती होगी आपको और कबूल करना पड़ेगा कि किष्ण की बंसी का आवाज हमारे कान में आया कनेया की मोरली का आवाज मेरे कान में आया कबूल करना पड़ेगा आपको ये इतने विशम कराल कल जूग में मन की शांती आत्मा की शांती देने वाला अगर कोई मिल जाए तो दुनिया का करोड काम पिछे करो पहले इसका सानिध्य प्राप्त करो जो शांती से भरता तुल्शिदास दी को किसी ने पूछा संत की व्याख्या क्या हम संत किसको कहे गोश्वावी ने कहा जिनके सानीध्य में जाने से सांती मिले इसका नाम संत जिसको देखने मात्र से मन सांत हो जाए जिसका चहरा देखने मात्र से मन की मलिन का उपराम हो जाए और मन सांती को उपलब्द हो जाए इसका नाम संत जिसके पास बैठने से भी राम मिलता जिनको निहारने से मलिन मन बदलता राम से भी अधिक राम का भक्त है जो पल-पल निश्दिन बरसत नैन हमारे भगवान के वियोग में रोने वाला भक्त भगवान से भी उचा है भक्त की भगवान को बार बार बंदना गाईए सब गाँ जाली पाड़ो भक्त की भगवान को बार बार बंदना भक्त की भगवान को बार बार बंदना मीरा के शाम को हजार बार बंद ना मीरा के शाम को हजार बार बंद ना तुलसी के राम को हजार बार बंद ना तुलसी के राम को हजार बार बंद ना तुलसी के राम को हजार बार बंद ना विए भक्ष के भगवान को बार बार बंद ना बक्त की बगवान को बार बार बन्दना बक्त की बगवान को बार बार बन्दना भारी बोल करो बगवान को उन्सी के राम को हजार बार बन लेना उन्सी के राम को हजार बार बन लेना ये नीरा के शाम को हजार बार बन लेना पीरा को शाम को हजार बार बंदना एक तुलसी के राम को हजार बार बंदना पत्त की भगवान को बार बार बंदना एक तकी भगवान को बार बार बंदना भर्तक के भगवान को बार बार बंदना कर दो कर दो बार बंदना शुकदेव जिन शावधान कलते है परिक्षित राजा ये जो भी सुख दुख आता राजवी सुनहु भरत भावी प्रबल मिलकी कहे मुनीनाथ हानी लाब जीवन मरण जस अप जस बीधी हाथ है राजवी जो घतना घतनी थी घत गई अब तु मन को उपराम करके ये हरी कथा का स्रवनकर आउतारों की कथा कही वहगवान का आउतार किस लिए होता बक्त को तारने के लिए शंत को तारने के लिए गव माता की रक्षा के लिए ये पृष्वी जब दुख से व्यथित हो जाती तब रोटी इसलिए हमारा सास्तर कहता रात को सो गए सूबे उठे जैसे उठे तुरंट पाउँ धर्ती पे मत रखना पहले जमना हाथ धर्ती पे रखकर तीन बार आजका लेना ए मां शमाकर मैं तेरे मस्तक पे पाउँ धर रहा हूँ पृथवीत्वया धृता लोका देवीत्वाम विष्टुना धृता क्या स्लोक है क्या रहस्य है इसका पृथवीत्वया धृता लोका देवीत्वाम विष्टुना धृता त्वांच धारय मांदेवी पवित्रम कुरु चासनम्म क्या स्क्लोप? सब बोलो मेरे सार कुरुष्णाय वासुदेवाय बोलो सब कुरुष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रनतहक्लेष नाशाय प्रनतहक्लेष नाशाय ओ विल्लायनवू नमह वसुदेवसुतंदेवं कांसचानूरमरगनं देवकी परमानंदं रुष्णम बंदे जगत गुरुम रुष्णम बंदे जगत गुरुम रुष्णम बंदे जगत गुरुम अनुभव भगवान श्वयम कराते है शुक्दिव्जी यह सब के मूल में तुझा तो सत्संग है जिनों ने दी सत्संग की प्राप्ति करी तात स्वर्ग अपवर्ग सुख धरिय तुला एक अंग तूल न चाही सकल मिली जो सुख लव सत्संग अब मोहे भा भरोस हनुमंता बीनुहरी कृपा मिला ही नहीं संता अगर संत का दिदार हुआ संत का सानिध्य मिला तो मानना रामजी की अहे तुकी कृपा एक सब्दा आता है रामयाय में अहे तुकी ओ तजबुद सब्द है हे गुरुवर हे रामजी मेरे जीवन में मेरे जीवन में आपकी मेरे पर अहे तुकी कृपा होना अहे तुकी कृपा का आर्श है कभी भी नश्ट नहीं होती वो कृपा जो एक बार वेह पड़ी, वो कभी नश्ट नहीं होती बस नेत्र पवित्र हो, शरीर पवित्र हो, वुरुट्टी पवित्र हो पांच ग्यानेंद्रिया, पांच कर्वेंद्रिया, मन बुद्धी, चीत, अहंकार, ये पवित्र हो जाए फिर तो काम, प्रोध, लोब, मोह, माया, मासर्य, अविध्या, पूद्रश्टी, अहंकार, चाटाट क्या है कि साधक को छुवे अगर ये पवित्रता आ गई, नेत्र की पवित्रता इसलिए कोई भी शुभ कर्व कराने से पहले ब्रह्म देवता पहला सब्द बोलेंगे, नेत्रोष परसा, उदग ओपस परशाहा कटोरी में जल होगा, बोले, दो उग्ली कटोरी में जल में डालो और वो, आंक के उपर जल लगाओ, आंक के उपर ?, वो जल लगाने को कहते ये, पंडी जी क्यूँ ? नेत्रोस परशाह, उदग उपस परशाह, तेरा नेत्र अगर पवित्र हो गया, विकार को रदई में जाने का एक ही इद्वार है, और वो है आँख, वो है नेत्र, जहां से विकार शरुल में प्रविश करता है, अगर नेत्र हाथ में आ गया, तो बुर्ती, वहवार, जीवन साब आकाबु में आ जाएगा जिसका नेत्र गिर गया जिनोंने अपनी आखों से अभी चल वस्तू देखी वो आख को बचाना लाखों नेत्र हम भी देखते है लाखों में से किसी एक की आख ऐसी दिखती है जिसकी आख में बगवान जैसा नूर हो बगवान जैसा टेज हो एक नूर आदमी हजार नूर कपणा लाख नूर टापतीफ करोड नूर नकरा एक नूर आदमी संति की आखों में एक नूर होता है एक चुंबक होता एक आभा होती एक ओरा होता एक आकर्शन होता जो संसार के लाखों लोगों में नहीं है यह तो आजमियों की कोई कमी है यह संसार में भीड की कमी है कोई लेकिन यह लाखों की भीड में किसी-किसी का नित्र, किसी-किसी की आँख ऐसी होती है किसी का चेहरा ऐसा भगवान बनाता है प्यार कर लो, महबबत कर लो इस अंसार में आये हो तो अपने गुरू से ही प्यार करो गुरू और इश्वर ये दोनों को छोड़के कहीं भी मन लगाओगे अंत में रोनाज पड़ेगा आसोज मिलेंगे प्यार, महबबत, गुरू से करो वही तो हमारा जगदाधार है महबारत की प्रसिद्ध कथा है गंगा पुत्र भिश्म अगर भिश्म नहीं होते तो महबारत ही नहीं होती जो भिश्म ने जन्म से लेके मुर्ट्य परियंट हस्तिनापूर का शुख, हस्तिनापूर की दादी का सुख और पूरे हस्तिनापुर की शांती बनाय रखने के लिए जिन्होंने पूरी जिंदगी लगा दी वो थे भिश्म अपने पिता की आकांगसा को पूरी करने के लिए आखी जिंदगी जो ब्रमचारी रहा वो गंगा पुत्र जो पिता की वासना पूरी करनी थी अपनी कोई वासना नहीं थी भिश्म की पिता की आकांसा को पूरी करने के लिए उसने भिश्म प्रतिगना करी कि मैं कभी लगने धीवन में नहीं जाऊंगा कभी सांसार की वासना का उपभोग नहीं करूंगा ये मेरा पान कभी से सब्द निकला भिश्म प्रतिगना महाभारत की कथा इच्छा धारी थे भिश्म पिता में इच्छा धारी थे उनको इच्छा मृत्यू का वर्दान था ए भिश्म सौबरस दीना जीओ अभी सरीर छोड़ना छोड़ दो पहुंचे हुए संत को अपना शरीर परित्याक कर देना कोई बज़िबात नहीं है वो योग की क्रिया है मुलाधार चक्र से पवन को उठाते है छे चक्रों का भेधन करते है इंडा पिंडा सुक्ष्मना को तोड़ते ब्रम रंद में स्वास चली जाती उसको बोलते महासमाजी इच्छा मुरुत्यो बाकि भारत का संत मुरुत्यों जाई मौत मारेगी उसको कुछ हुआ और मर गया कुछ रोग हुआ और मर गया मौत मारेगी फकीर को फकीरी की पहचान यहीं से होती है कि अंत काल में कैसे गए समादिस्ट होके गए कि रोग ने मारा समादिस्ट होके गए कि तरब तरब के गए मुरुत्यों जई होता भारत का संत मुरुत्यों के उपर जिसने विज़ाई प्राप्त किया जो मौत से घबराता नही वो तो वासान सी जीरनानी नवानी देही वस्त्र पुराना हो गया नया लाना पड़ेगा ये काया रानी में आत्मा कितने वर्सों से बैठा है पचास वर्स हो गया आत्मा ठट गई चोला बदलना चाहती है काया लिला पे पड़दा पड़ना चाहती है काया कई ऐसे संत में ने देखे है जिसके सरील में तनिक भी रोग नहीं था रातरी को हसी कुछी से बात करते थे और बातों ही बातों में बोल दिया कल सुभे मैं नहीं रहूंगा महराज अमंगल क्यों बोलते नहीं बोले समय पुरा हो गया कोई अद्रश हाथ खीच रहा है कोई अद्रश शक्ती मेरे को आकरुष्ट कर रही है अपनी और इसलिए मैं ज्यादा रुक नहीं सकता मेरा आवतार कारियो पुरा हुआ मैं चल दूंगा सुभे देखो तो आत्मा खाली भिश्म को इच्छा मुर्ट्य का बरगान था जब त जीना चाहो जी शकोगे मृत्य के ओपर विजय प्राप्त कर सकोगे आप और विश्म का समय महाभारत की कथा सरसया पर सोय है और वो भी तीर किसका अरजून का अपने ही सिस्य का तीर शाटी में तीर देखो हाट पैर उदर सरीर का कोई भाग बाकी नहीं था जहां तीर न लगा हो रख्त की धार दह रही है विश्म तडप रहे है सरसया पर तडप रहे है इच्छादारी थे जहां अपना वक्त जाने का आया विश्म ने सोचा इसने दिन से सरसया पर सोया हूँ अब यह आत्मा उढ़ने वाली है पीजरा खाली होने वाला है और अंत समय में अग ग्लेह पाल है और वासुदेव देखते देखते प्टा निकल जाये तो मेरा जीना धन्यों है करिश्न आइम चाहिं मुरारी है माधहल है क्रिकुरारी पदारो आवाहन करने लगे क्हांदम नजानामी नजानामी कवार्चनम ठौञ जानामी SUS प्रभू पधारो पहले अपनी मां को पुकारा गंगा आई है अपने बेटे को देखा सरसया पर गंगा थोड़ी बिचलित हो गई फिर भी जानती थी कि मेरा बेटा इच्छा धारी है ये चाहे तो अभी चला जाए ये चाहे तो और रुख जाए थोड़ी मन को शांती मिली गंगा जल डाला भिश्म के मुह में जुकती हुई फिर वासुदेव को पुकारा आए भगवान कृष्ण संद मुखा गय था भिश्म की काया जुरुजने लगी पुरी काया में अर्जुन का बान था रत्त बहरा है सरीर का कोई एक भाग बाकी नहीं जहां अर्जुन ने तीर नम आ रहा हो तड़पते तड़पते जुरुष्टे जुरुष्टे हाथ से कृष बिश्मन प्रणाम किया कृष्टनम बंदे जगत गुरुम है जगत का आधी मूल है जगत का आधी कारण है उत्पत्य स्थिक्ति और लई का प्रधान कारण हो कृष्णा कि पुरी सुष्टी का जो उत्पत्य हुए यह पुरी सुष्टी का आलन पोशन कर रही है यह पुर ए गुविन्द हे मुरारी, मैं तेरे चरणों में बार बार दंडबत करता हूँ, जुरुष्टे, जुरुष्टे हाथों दॡिश्मफितमहने, करिष्णा चरणों में दंडबत किया, नमस्कार किया ए गोविन्य ए वासुदे जाने का वक्त आ गया है परूप एक परश्ण मेरे मन में रम रहा है अगर वासुदे वागना दे तो पुछो पहले आदेश लिया हे को एक छिए अभी अनतकाल नजीक है मैं सरीते बंदर में से मुक्त हो जाओंगा मेरी घड़ी नजीक आ गई क्रिश्ण एक एक व्यथा मेरे दिल में उबल रहीए आपकी आगना हो तो में पुछू, कृष्ण ने आगना दी और भृष्म ने पूछा, हे गोविंद, हे वसुदेव, ये बताइए कि मैं निश्पाती भिष्म, मैंने आज तक कोई ऐसा कर्म नहीं किया, मैंने आज तक ऐसा कोई पाप नहीं किया, जो मुझको इतनी भारी सज कि पूरे बदन में तीर लगे है, कांप रहा हूं, मैं तडप रहा हूं, प्रभू, जहां तक मेरी द्रश्टी जाती वहां तक तो मैंने कोई पाप नहीं किया, काईक वाचिक मानसिक, पूरी पवित्रता, मैंने किसी का मन नहीं दुखाया, ना किसी की आत्मा की हत्या की, फिर मेरे जैसे निश्पा की भिश्म को इतनी कड़ी सजा क्यों, कौन से पाप की सजा दे रहे हो मेरे को, मेरा ऐसा कौन सा अनुचित कर्म हो गया, जो मुझको इतनी भारी सजा, भिश्म की वानी सुनकर वसुदेव मंद मंद हसने लगे, ये तो गुविंद है, ये तो त दुपक्ता लिए, हे गोविंद, हे Oak्रिष्ण, ओ द्वारिका वासी FL छाती भर जाती है द्वारिका निवासी आटो मुद्द्वाक्त सान्य कि Hide अज़ू कृ्ष्ण, अज़रइन नयाकम blossom , भगिश्टम् मदूरम bạn, भगिश्टम् subm Schule श Border assist ये तो वो कृष्ण है, वो कब कदम के जाड़ पे चला जाए, कब काली नाग के उपर पाउं रख देवे, कल कब गोपी के साथ रास खेले, कब असुर का संवहार करे, कब कंस का नाश करे, कोई भरुसा नहीं, कृष्णच कर सकता, बाकी कोई देवता नहीं कर सकता, जो जगद गुरुम, पूरी दुनिया का गुरु, ये पूरी दुनिया के उत्पत्ति का आड़ी मूल, वो है कृष्ण, वो है गोपाव, वो है गुविंद, और इसकी रचि ये दुनिया, ये बनाएं किसने भगवान ने बनाई, हमने और आपने तो दुनिया में आके भगव सपाफचता से भेजा था, उसकी दुनिया में कोई कलंक नहीं है, भगवान की बनाई सुष्टी में कोई कलंक देख सकता, ये परभू बताईये क्यूं क्यूं मेरे को इतनी बरी सजा, ये परभू आपकी बनाई सुष्टी, और वो ही सुष्टी के आप राजा, सब का दुख मान अपमान उसका मुल्यांकन करने वाले स्वयम आप वासुदेव हो ये जगत को तारने के लिए जगत के हीज के लिए अफता उतार हुआ है प्रभू भगवान ने कहा है विश्म सही बोले आप बिलकोल सही बोले ये जगत का उड़ार ये जगत की अनीदी अपवित्रता ये जगत की अशुद्धता को मिटाने के लिए मेरा पद्रुभाव हुआ है बाकि तो मैंने रठी ये दुनिया बनाई भगवान ने जिसने इतनी बड़ी प्रकुरुती बनाई कलपना करो वो बनाने वाला कितना सुंदर होगा जिसकी दुनिया इतनी सुंदर है कभी केडार नात के जंगल में जाओ कभी गंगोत्रियम्रोत्री के जंगल में जाओ कभी गवमुख जाओ पता चलेगा भगवान की दुनिया का स प्रकूति, प्राण, क्या नहीं बनाया प्रमात्माने और बनाने वाला कितना सुंदर होगा, जिसकी रचना इतनी भव्य है, बनाने वाला कैसा भव्य होगा, जिसकी दुनिया इतनी सुंदर है, वो कारिगर कैसा होगा, जिसका जादू इतना सुंदर है, वो जादू गर कैस होगा वो भगवान कैसा होगा जिसकी इतनी बड़ाई सुष्टी इसमें पाप भी है पुन्य भी है गुण अवगुण सब के उर रही नाथ पुरान निगम अस कही पुरान निगम प्रमान देते कि के वल गुण या लाजनी रही नहीं सकता गुण अवगुण दोनों से सनी ये दुनिया है जिसमें गुण भी है अवगुण भी है पाप भी है पुन्य भी है दीन भी है राप्टी भी है सुख भी है दुख भी है उतार चड़ाव का नाम है दुनिया ये ये उतार चड़ाव वाली दुनिया जिसने निर्मान करी वो पगवान कैसा होगा वो तेरे मन में समाई ताहे को दुनिया बनाई काहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने वाले याके मन में समाई काहे को दुनिया बनाई काहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने वाले याके मन में समाई काहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने वाले याके मन में समाई काहे को दुनिया बनाई काहे को दुनिया बनाई हरी बोल हरी बोल हरी बोल जिसकी दुनिया इतनी अनुपम है तो वो भगवान कैसे होंगे जिसका जादू इतना अनुपम है तो वो जादू गर कैसा होगा काहे बनाई तुनिया नहीं पुझ ले, काहे बनाए तुने बादिक पुझ ले ए धरती ए प्यारी प्यारी मुखडे है दुझ ले धरती है प्यारी प्यारी मुखडे है उन्य ले काहे बनाया तुने दुनिया का मेला काहे बनाया तुने दुनिया का मेला काहे बनाया तुने दुनिया का मेला उस पे लगाया जवानी का मिहला गुपचपत माशागे थे वाहवे तेरी खुदाई काहे को दुनिया बनाई तुने काहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने वाले जा तेरे मन में समाई काहे को दुनिया बनाई तुने काहे को दुनिया बनाई कि आप अटादा बनाई प्रीत बना के तूने हसना सिखाया प्रीत बना के तूने हसना सिखाया प्रीत बना के तूने हसना सिखाया रोना सिखाया हसना सिखाया रोना सिखाया जीवन के पथ पर मीत मिला के जीवन के पथ पर मीत मिला के मीत मिला के तुने सपने सजाए सपने जगा कर तुने काहे को देरी जुदाई ताहे को दुनिया बनाई तुने ताहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने जाने वाले त्यारते नाचो झाचो कर दुनिया बनाई नाचो, मैं भी देखो कौन अच्छा नाश्का हरी बोल को धुर ऴंचाव। को दो कर दो, कुर रसी थूस दो युरी बोल तू भी तो तड़पा होगा मन को बना कर तू भी तो तड़पा होगा मन को बना कर तू फाए प्यार का मन में चपा कर तू भाए प्यार का मन में चपा कर ए कोई छबी तो होगी आँखों में तेरी कोई छबी तो होगी आँखों में तेरी आशों भी छलते होंगे पलकों से तेरी बोले क्या सुजीत जगों ताहे को प्रीत जगाई काहे को दुनिया बनाई इख रशी शे भरो रेगा तारानी रागे महरानी रागे मने खारो खारो जम्ना दिनों पारी रागे जम्ना जी तो पारी कारी रागे गोरी गोरी जम्ना जी तो पारी कारी राधा गोरी गोरी ए भिन्रावन में धूम मचाए बरशाने की शोरी भिन्रावन में धूम मचाए बरशाने की शोरी इजदाम राधा जिती राजदानी लागे राजदानी लागे आने खारो खारो जमना जीनो पारी लागे नी राजदानी लागे राजदानी लागे खारो जमना जीनो पारी लागे आरीड इना आरीड आरीड झाल झाल पानानिक मुरली में तेरे शुमिरन बारम बार झाल पानानिक मुरली में तेरे शुमिरन बारम बार ए कोटी रूप धर मन मोहन कभू नावे पाद ए कोटी रूप धर मन मोहन कभू नावे पाद ए कोटी रूप धर मन माहन कभू नावे पाद लंग किशा भी पटरा नीला आदे मने खारो खारो जमना जीनो पारी लाग ए कोटी रूप धर मन में खारो खारो जमना जीनो पाई आदे इठल विठल विठला आदी ओम विठल इठल विठला अदी ओम विठला आदी ओम विठल इठल विठल विठला आदी ओम विठला चोपडा मावेला आदी ओम विठला चोपडा मावेला आरी ओम बिठला योगी जी ए डिठला आरी ओम बिठला योगी जी ए डिठला आरी ओम बिठला योगी जी ए डिठला आरी ओम बिठला विठ्थल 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 आरी ओम विठ्थला विठ्थल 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 विठ्थला श्री राते बर्शने वाली राते रादे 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 परसाने आली रादे कभी राम बने के चले आना प्रभू जी चले आला कभी राम बने के चले आना प्रभू जी चले आना कभी राम बने के चले आना प्रभू जी चले आना कभी राम बने के चले आना प्रभू जी चले आना कभी राम बने के चले आना प्रभू जी चले आना प्रभू जी चले आना कभी आना कर दो आना कर दो बने की कर दो करा डाम एंप क्रिश्ण के दरबार में विश्वाश लेके आया हूँ मेरे बच्पन का यार में वे सोच कर में आश लेके आया हूँ काली कमली वाला मेरा याद है काली कमली वाला मेरा याद है मेरे मन का मोहन तू दिल दाज है मेरे मन का मोहन तू दिल दाज है मेरा याद है मेरा दिल दाज है काली तू काली कमली वाला मेरा याद है काली कमली वाला मेरा याद है मेरे मन का मोहन तू दिल दाज है मेरे मन का मोहन तू दिल दाज है अपना तूझे मान लिया है ए जीवन यब तेरे हवाले अपना तूझे मान लिया है ए जीवन यब तेरे हवाले तेरे हाथों में इकी पतवाज है मेरे मन का मोहन तू दिल दाज है मेरे मन का मोहन तू दिल दाज है तेरे मन का मोहन तू दिल दाज है मेरे मन का मोहन तू दिल दाज है तादा तेरा शाम हमने को खुल में देखा अंहन चराते हुए तादा जी तेरा शाम में खा आखन चुनाते हुए तादा तेरा शाम देखा रादा रूद रही किसीने मेरा शाम में खा ओ रादा तेरा शाम हमने चुपडा में देखा रादा तेरा शाम हमने चुपडा में देखा रादा तेरा शाम हमने चुपडा में देखा भगवत्क था शुझते रादा जी तेरा शाम देखा भगवत्क था शुझते रादा तेरा शाम देखा भगवत्क था शुझते तेरा शाम देखा भगवत्क था शुझते तेरा शाम देखा आत्री गजिते लभते सुवकता स्रुता पी ग्रुष्न स्मता मलमन्यद्harmay Eh धरमं भजस्वा सततंत्यजलोक धरमान भगवत्व धरमं भजस्वा सततंत्यजलोक धरमान सेवस्य साधु पुरुषान जही कामत रुष्णाम अन्यस्य दोश गुन चिंत नमासु मुक्तवा सेवा कथारस वहो नितराम पिवत्वम। हे वशुले तुमारा नाम अपवित्र को पवित्र करने वाला हे गोविंद तेरे नाम की सूर्ता तेरे नाम के मूल आर्थ में अगर जीव डूप गया तो हे गोविंद इसके लिए जगत में कोई वस्तु अशक्य नहीं है अन्यस्य दोश गुण चिंत अनमाशो मक्तवा दुषरे के गुण दोश में मेरी उर्ती न जाए दुषरे के पाप पुन्य में मेरा मन न जाए हे गोविंद मुझे सत्पुरुष्का संग प्राप्त हो सेवाज कथा रसम हो नितराम पिवत्वम मैं नित्य आपकी कथा का पान करू सत्वस्तु का पान करू साधु पुरुष्का में संग करू मेरा मन आपके चर्णों को छोड़ कर कही जाये नहीं यह संसार संसार करद माले प्रक्षालन पतियसी हे गोविंद यह दुनिया यह संसार ए गोविंद इसकी पति उसकी परियती यह इसका परिपाट परिताप कोई नहीं जान सकता इसके मूल में क्या है संसार कर्द माले प्रक्षालन पतियसी कथाति रिथे स्थिते चित्ते मुक्ति देव बुजह स्मृता हे गोविंद कोई पाप नहीं हुआ जहां तक मेरी मती जाती जहां तक मेरी वृत्ती जाती ए गोविंद मेरी वृत्ती इतनी चंचल है ही नहीं कि मैं कोई पाप करूँ निश्पापी भिश्म निश्कामी भिश्म न पाप न काम तो फिर सजा क्यों हे गोविंद बताईए दादा की वानी सुनकर भगवान मन्द मन्द हस्ते हैं ये तो कृष्ण है, चीत चोर है, नटवर है कृष्ण का अर्थ ही है आकृष्ट करता है अपनी और खींचिता इसका नाम कृष्ट कृष्ण सब्दक की विद्पत्ती यही है आकृष्ट करता है अपनी और खींचिता जिसको एक बार निहारने से बार बार निहारने का मन करे जिसके साथ सबंद स्थापित करने की इच्छा हो जाए बहुत कम पात्र मिलते ऐसे संसार में जिसके साथ मन करता कि मैं सबंद बाजलू इसके साथ पृत की दोरी को और घड़ा करो बहुत कम मंद मंद भगवान हस रहे डादा का प्रत्यक शब्द भगवान ने स्रवन किया हस रहे ए गोविंद अंदकाल नजीक मेरी आत्मा कब गती कर जाए क्या भरोशा लेकिन विश्वास है मेरे सनमुक आप हो जिन्होंने पुरा जहां बनाया भगवान मेरे सनमुक है गोविंद को निहारते निहारते शरीड छूट जाए तो इनसे उपर की गती है क्या इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले मेरे सामने तो स्वयम गोविंद अभी तक तो खाली भिश्म बोलते थे और कृष्ण सुनते थे अब कृष्ण बोलेंगे और भिश्म सुनेंगे हे गादा और भी कुछ याद आता है तो बोल जो नहीं बस कौन से पाप की सजादी मैं तो निश्पापी, निर्विकारी, निर्पेक्ष, निर्मोक्त मुझको दंड और इतना भारी दंड और वो भी मेरे सिस्चे के माध्यम से निमित बनाया अर्जुन को अगर भगवान चाहते तो भगवान खुद नहीं, अर्जुन को निमित बनाया केंद्र में रखा अर्जुन को और भगवान बोलते हैं हे दादा, हे भिश्म अपने कोई पाप नहीं किया, वो तो मैं भी बोलता हूं जिसके लिए भगवान बोले भगवान स्वयम कबल करे कि तुम निश्पाती हो वो भिश्म कितने महान होंगे इसकी महान तक कितनी उची होगी जिसके लिए ठाकुर जी को बोलना पड़ा कि तुम निश्पाती हो हे भिश्म, कोई पाप नहीं किया निश्पाती हुआ विकार रही थे आपकी काया हाँ प्रभू, तो फिर ये सजा क्यों ये बान की सैया पर सोया हूं, टड़प रहा हूं मन्द मन्द गोविंद हस्ते है और हस्ते हस्ते भिश्म को याद कराते है हे दादा, जब पांचाली आपके पांस आई, वो अगनी की बेटी, अगनी की पुत्री तीन बेटी ये दुनिया में ऐसी आई, जिसको दारण करने वाली कोई मा ना मिली तीन बेटी, तीन देविया ये भागत देश में ऐसी प्रगठ हुवी, जिसको दारण करने वाली याने गरवस्त, घरभ में रखने वाली कोई मा ना मिली भगवान तो आज भी अवतार लेने को तैयार है, मा कहा है कउसलिया जैसी मा, देव की जैसी मा, तहां है, प्रभु तो आने को तैयार आज भी बुद्ध का, महावीर का, जिसस का, कौन बोला जिसस चले गए जिसका बलिदान, सरवच्च बलिदान, कौन कहता की जिसस चले गए मेरे को एक दिन, संध्या के समय पर, कोई नहीं था आजुबाजु में पावागर की महाकाली को देखते देखते, भगवान बैठे थे हम दोनों की द्रष्टि, यासरी स्वयम सुक्रदिनाम भवरेश्व लक्ष्मिही, पापात्मनाम कृतदियाम रदयेश्व बुद्धिही, स्रद्धासताम कुलजन प्रभवसलज्या, ताम त्वाम नतास्म परिपालयो, देवी विश्वं, हे महाकाली विद्ध्धामसमप्रभा म्रगपति संधस्तिताम भीश्वनाम, कन्या भिहिकरवाल खेट विलसत धस्था भिरासे विताम, हस्तेश्चक्र, गदा, सिखेट, विशिखाम, स्चापम, गुनम, तरजनिम, विब्रानाम, नलात्मिकाम, सशिदराम, दुरुगाम, त्रिनेत् महाकाली को नमस्कार करके, नारायन भगवान के चरलों में डंडबत करके, गबराते गबराते, मैंने पूछा, भगवान, जिसस, जो जीव मात्र को सुखी करने के लिए खुज सुली पे चड़ गए, सत्य को सुलीज मिलती है, गांधी को गोलीज मिलती है, मीरा को जहर मिलता, तुकाराम को पागल कहा, ग्याने स्वर को दिवाना कहा, साई बाबा को भी पागल कहा, जितने भी सत्य के रह पे चले, दुनिया ने अच्छा बहवार नहीं किया, उसमें संत को क्या फरक पड़ता कबीर तेरा जोपड़ा गल कट्टे के पास कबीर तेरा जोपड़ा गल कट्टे के पास करेगा सो भरेगा हम का है उदास तेरी करनी तू भोग बहुत मुश्किल है आउतार निकल जाता है फिर दुनिया आँख फोलती है और समाधी पे मत्था फोलती है जिन्दा को नहीं पहचानते कौन सा गर्वा आ जाता कौन सा हंकार बिच में आ जाता वो पता नहीं चलता अवतार तो अपना कारिया करके निकल गया अवतार कभी घोषना नहीं करता कि मैं अवतारी हूँ लेकिन इसकी प्रत्यक चेष्टा उसका प्रत्यक कर्म सामाध्य मनुष्य को बोलने पे मजबूर करेगा कि ये अवतार है ये अवसाधारन है ये असिमीथ है ये असिमीथ है पाप नहीं किया दादा मैं भी कबल करता लेकिन जब पांचाली आई तीन बेटी ऐसी जणमी जिसको धारन करने वाली कोई मान अमीडी पहली सीता भगवान राम चंगरदी की अर्धांगी नी वैदेही और जनकपुर से गई नाम बदल गया किशोरी जू बहुर प्यारा नाम है ये जनकपुर के संत कभी बार नहीं बोलेंगे सीता वैदेही कभी नहीं बोलेंगे ये तो हमारे सरकार की किशोरी जू है बहुत प्यारा सब्द है किशोरी जू यानि सीता वैदेही धर्ती में से प्रगठ हुई कोई मान न मिली दूसरी राधा जर्ती में से प्रगठ हुई राधा वुर्ष भानू को धर्ती में से प्राप्त हुई थी राधा आज भी बिंदावन के संत हमारे रास भी हरिदास दी महराज आये है मैं पहले दिन उनका दंडबत किया तो बिंदावन में, बरसाने में, गोवर्धन में वहां के संत, कृष्ण, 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 नहीं बोलेंगे राधे, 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 राधे अगर हमारी राधा नहीं होती, तो राधा के बिना कृष्ण आधा पूरा नहीं आधा हमारी राधे आई, तो तुमारा कनिया पूरा हुआ इसलिए भृंदावन के संत जैसी कृष्ण, कृष्ण कृष्ण नहीं बोलेंगे कभी रादे रादे, रादे, इसलिए इनके लिए राधा वो पास्य देवता है, राधा को वो अपनी कोई देवी मानचे, वो राधा जमीन में से आई, सीता जमीन में से आई, और तिसरी पांचाली जो अगनी में से प्रगटुवी, यगने न यगनमय जंत देवास्तानी धरवानी प्रथमान्यासन्न, तेहना कम महिमाना सतंत्र, यत्र, पूर्वे, स्वाध्याहा संति देवाहा, अगनी में से प्रगटुवी, भगवान, आपको इश्वर हो, तदपितव गु तो कोई पार नहीं, न शब्द बांच सकता, ये भगवान, थोड़ी, शंका का समाधान किजिये, जिसस, जलाराम बापा, और सिर्वडी के साई भगवान, तो भगवान बोले, मैं आस तक किसी कोई नहीं कहा, आपको खाली बोल रहा हूं, और जब तक कोई अधिकारी जिवात्मा आपको न मिले, तो ये बात बोलना दमें, आपकी धरश्टी में सामने वाला पात्तरता वाला हो, अधिकार तत्रों से जागरत हो, तो जरूर उसको भक्ती की प्रिड़ना मिलेगी इसकी वज़े से कहना, बाकि नहीं किर्टीनी काम नहीं निलला नोतरास, नारायन कहे तियां सदा सुकुसान्ति नोबास, चैने किर्टी नती जोई थी, पद नती जोई तू, परतिष्ठा नती जोई थी, कोई वहवा करे कि कोई डाली दे क्या फरक पड़ेगा हमारी मौज में तो कोई फरक नहीं है तुमारी द्रश्टी नीची तुमको नीचा दिखेगा तेरी द्रश्टी उची तेरे को उचा दिखेगा मैं क्यों उदास भगवान ने बोला सत्यमानो जिसस आज भी मौजूद है जो जिसस की 14 साल की उमर और येरुसलेम से कश्मीर आए जिसस और कश्मीर के अंदर 14 साल रहकर भारत के योगियों से योग की साधना सिखी जो खुद अवतारी थे अवतार लेके आये थी जिसस 14 साल कश्मीर में रहे भगवान ने बताया योग की साधना में डूब गए जब सुली पे चड़ाया उसकी मा मेरी जिसका नाम मेरी था जिसके कोक से जिसस का जन्म हुआ थी वो भी वहाँ थी गुजरात्मा के वक्षे ने तमासा ने तेडू न होई भजन थता होई तो पांचेज मानस होई पर नाटक चालत होई तो हो माना जाए अशुद्धी में लाइन लगेगी शुद्धी के लिए तो भाग्य चाहिए नसीब चाहिए इसकी दुकान नहीं है जो मिल जाए शुली पे चड़ाया घीला ठोके सरीर में रक्त की धार बहने लगी उसकी माँ देख रही है जिससका रोम रोम पवित्र हो रहा है अला रक्त बहने से काया पवित्र होती बोले हाँ मेरे रक्त का एक बुंद अगर धर्शी पे गिरेगा तो धर्शी फट जाएगी मेरा रक्त मेरे सरीर का रक्त गया धर्शी पे तो धर्शी पट जाएगी यह शक्ती है मेरे रक्त में क्या मजाल है इन लोगों की कि मुझको टच करे जो जिसस ने खाली ध्रश्टी मात्र से हजार अंधे को देखता कर दिया जिसकी रोष्टी नहीं थी उसको आखे दी हजारों आए लखवा वाले उनको अच्छा कर दिया हजारों आए जिनको नया जन्म दे दिया इनकी ताकार यहुदी की के वो लोहे का खिला मारे जिसस की इच्छा थी करने दो सब कर लिया, बाद में जिसस भगवान को कहते है, हे इश्वर, इन लोग को माफ कर देना, क्योंकि ये क्या कर रहे है, उसको मालूम ही नहीं, माफ कर दो, ये है अवतार की छाटी, ये है अवतारी पुरुष का प्रमान, कोई कुरोथ नहीं, नी तो चाहे तो भस्म कर देते, इतनी शक्ती थी, संकल्प मात्र से वही दार देते उसको, नहीं, शमा विरस्य, भूशन, शमा विरोग अभूशन है, बुले, क्रॉस के उपर लठका दिया, जिसस को खिला मार कर दो, पूरी रात्री उनका शरीर, क्रॉस के उपर ही लठकता रहा, दुसरे दिन, शरीर को नीचे उतार, बहुत बड़ा लकडे का कौफीन बॉक्ष बनाया, सुला दिया, जिसस के सरीर को, क्या बचा था, हद्डी और रक्त की धारा थी सरीर में, सुला दिया, एक अंतिम कपड़ा बचा था, जिसस का, जो खून से लठबत था, पूरा कपड़ा खून भड़ा था इसमें, वो कपड़ा आज भी यरूसलेम के अंदर रखा है, ये दुनिया के लाखो यहुदी लोग, वो अंतिम कफन को नमस्कार करने जाते है, जो जिसस का अंतिम बस्त रखा, पूफीन बॉक्स में रखा वो कपड़ा, जिसस का सरीर, और जमीन में बहुत गहरा खड़ा खड़ा, यहुदी लोगों के मन में संका थी कि कहीं ये गायब न हो जाए, उनके सिस्चे उनका शरीर बहार निकालके बड़ा मंदिर न बनावे, इसलिए बहुत उंडाई में डाला कॉफीन बॉक्स को, पूरा भर दिया मिट्टी से, दूसरी रात्री गई, तीसरा दीन गया, तीसरी रात्री गई, चोथा दिन गया, और चोथी रात्री को मध्य रात्री के समई, पूरी मिट्टी बहार आ गई, जो कहीं फूट नीचे गाना था कॉफीन बॉक्स, पूरी मिट्टी बहार उबल गई, बॉक्स खुल गया, और जिसस का शरीर गायब हो गया, यह यह कोई असत्य नहीं है, यह पूरी दुनिया के लोग जिनके उपर निष्ठा रखते है, यह सत्य कहानी, ठाली कॉफीन बोक्ष में इसका खून वाला कपड़ा मिला जिसस का, बाकि जिसस का शरीर हाथ में नहीं आया, वहां से जिसस अपनी मां के सामने आ गए, हे मैया सिरे को बदास्थम पे देखा था, नहीं मा तो उस समख भी सब कुछ कर सकता था यह तो मेरी इछा सक्ति से हूगा कि वो मेरो को किला लगाए, मेरी इछा सक्ति काम करती थी, तो मैने सवहन किया, बाकि किस्की सक्ति, मा आनली का, तु यह मत समझ कि मै कोई प्रेथ हूं, मे मेरी आई जिसस को स्वर्ष किया, वो ही जिसस थे, इसलिए बाइबल जो इनका धर्म पुस्तक है, वो बाइबल में दो विभाग है, पहला विभाग और दुसरा, पहला जो विभाग है उसको नया करार बोलते हैं, और दुसरा विभाग है उसको पुलाना करार बोलते हैं, न जो उपदेश दिया, वो जुने करार में समाहित है, मैं तो चर्ष में से फाधर को बुलाता था, अज 30-40 साल पहले, और फाधर को दक्षिना देता था, और फाधर को बुलता था, कि बाइबल की मूल तक मेरे को पहुचाओ, मैं ये जनना चाहता हूं, कि मेरा कृष्ण गीत में क्या कहता, और आपका जिसस बाइबल में क्या कहता, जब तक जब तक उसकी थाह न मिली, तब तक मैंने उसका पिछा नहीं छोड़ा, जब मेरे मानस में आ गया, कि नई, जिसस कृष्ण एक है, एक है, तो जिसस आज भी मौजूद है, भगवान कहे, आज भी है, वो गए नहीं, वो तो खाली चोला गायब हो गया, और समाधी लेने से पहले साइं बाबा ने वचन दिया, मेरे जाने के बाद, मेरे जाने के बाद, जब मेरी समाधी हो जाएगी, मैं जमीन में गड़ जाऊंगा, इसके बाद भी अगर कोई आया, समाधी पे मठ्ठा उसकी हरे एक मनक कामना में पूरी करूंगा, ये नहीं समझना कि मैंने दुनिया छोड़ दी, मेरा रक्त, मेरी हड़ी, मेरे सरीर का जर्रे जर्रा मनुष्य मात्र की सेवा करेगा एई भिश्म, कोई पाप नहीं किया, मैं भी कबल करता कि मेरा भिश्म निश्पापी, तो फिर ऐसी सजा क्यों दी भगवान, ये सहन नहीं होता, रक्त की धारा बह रही है, तरप रहा हूं मैं, मेरा समधान की जिये, ये वेदना क्यों दी मेरे को, उस समय भगवार ने कहा एई भिश्म, तुने कोई पाप नहीं किया, मैं भी कबल करता, लेकिन तुने तेरी आँखों से पाप देखा, इसकी सजा है ये, आँख से पाप देखना भी महापाप है, पाप नहीं करो ठाकुर जी की कुरुपा कि हम बज जाएंगे, लेकिन किसी पाप करमों को आँख जाएंगे, क्योंकि आँख से ही विकार जाता, वो भी पाप, व्यक्तिगत रूप में भिश्म ने कोई पाप नहीं किया था, भिश्म ने कभी कोई हिंसा नहीं की, कोई पाप नहीं किया, लेकिन पाप को आँख दी, पाप को नेत्र दिया, नेत्र को बहुत संभालना पड तुने पाप आँखों से देखा इसकी सजा है जब जरौपदी आई पांचाली आई नमस्कार करके तडब तडब के बेटी बोलती थी कि है भिश्मा बचालो मुझे ये हस्तिनापूर की इज्जत का सवाल ये ये राक्षस की सक्ति क्या दे मुझे को सपर्ष करे ये दुशासन दिर्योधन क्या कर रहे है भरी सबा में हे डादा निर्र नहीं करो जरौणाचारिये कुरुपाचारिये किसी की सक्ति काम ना आई भिश्मा में तो कितनी ताकात थी खाली मंत्र का आवाहन करते दुशा आसनों दुर्यों धर्म पर जल्चाच देते क्या टाका ठीकि पांचाली को सपर्च कर सके छूँ सके लेकिन बेटी पुकार करती रही एक निराधार एक अबला नारी एक दुख में फिरित नारी बार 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 बोलती के दादा मेरी रक्षा करो और पांचाली का सब्द सुन के बाद मदद करना तो दूर की बात जश्टी नीची कर ली मदद नहीं किया आपने और ये गोर पाप आँखों से देखा इसकी सजा है पाप न करो गवान की कृपा लेकिन पाप को कभी आँख मत देना इसलिए हमारे गुजरात के कभी गाते आँख मारी उगड़े प्यासीता राम देखूं आँख मारी उगड़े प्यासीता राम देखूं सुबे ने जब आँख खुले तो गुरु का और कुस्त का दिदार करो आँख मारी उगड़े प्यां सिताराम देखू आँख मारी उगड़े प्यां सिताराम देखू दन्या मारू जीवान रुपाये नीले खू दन्या मारू जीवान रुपाये नीले खू रामकृष्ण रामकृष्ण आठी आचे मारी रामकृष्ण रचे आँदारो ये प्रभुये दिधी छे मने उडवानी पांख अरुए दिधी छे मने उडवानी पांख आपको आपने पाप को आँख दी डादा इसकी सजा है पाप से बच जाओ भगवान की दया है लेकिन पाप को नेत्र मत दो पाप नहीं करो निश्पा की है अपने लेकिन पाप को आँख दी ए दादा तुमने जरुपदी का उदगार सुनने के बाद भी कुछ मज़द नहीं किया निचा देख गए इसकी सजा है दुख में से निवृत्ति भगवान कराते लेकिन कर्म ही ऐसा करोगे दुख आवेद नहीं कोई विपत्ति आवे ही नहीं यहां तो कर्मने वाधिकार स्ते कर्म आ कर्म विकर्म ए भिश्म आप निश्पा की लेकिन आपने अपनी आँखों से पाप देखा दुरियो धन के गर का अन्न था विश्म की हड़ी में दुरियो धन के गर का पानी था विश्म के पेट में इसलिए चुप रह गए परतिकार न कर सके द्रोपदी की रक्षा न कर सके महापाप जो नेत्रों से देखा इसकी सजा पाप करना बच गए भगवान की गुरुपा नेत्र मत दो कहीं भी ऐसा कोई बातावरन चलता हो पापा चार का सीधा निकल जाओ देखो मत कहें साक्सी में पढ़ते हो साक्सी भाव में आना वो भी पाप बिश्म का समाधान हुआ है अन्त में भगवान के चरणों में नमस्कार किया भिश्मन है है प्रभू अन्त उत्तम गती को मुझको भेजिए उत्तम गती सूर्य जब दक्षिनायन के अंदर आएगा मैं इच्छा धारी आत्मा क्या गनित होगा संतों का कल्पना तो करो ऐसे नहीं जाते अपनी जन्म रासी पकड़ते हमारी रासी कौन मेरा जन्म हुआ तब आकास में कौन सी रासी चलती थी कौन सा नक्षत्र चलता था वो पकड़ते अपनी जन्म की रासी पकड़ते तिथी पकड़ते कौन सा ग्रह बरतमान में कौन से चाल चलता वो देखेंगे नक्षत्र कौन सा गड़ी कौन सी पल कौन सा और चरण कौन सा ये जोतिस का विभाग है अगर सब सही सही आ गया याने अपने मन लायक अपनी गिंती के अनुकूल आ गया तो स्वयम सरीर को त्याग देते हैं शरीर को छोड़ देते हैं भगवान कृष्ण ने भिश्म को याद कराया आप निश्पापी हो आपके सरीर मंदिर से कोई पाप नहीं हुआ लेकिन ये संसार की ब्रम जाल के अंदर ऐसा आप चले गए हस्तिनापूर की रक्षा करने के लिए दुर्योधन के हर गुना आपने विखाए एक दो पाप नहीं महा भारत जैसा तो कोई कावियन नहीं है कई लोगों के मन में श्री शंका है बोले भागवत कराने से पित्रु की तृप्ती होती है बरबत जीता कराने से आत्म ज्यान उपलबद होता है रामायन कराने से एक आधर्स जीवन का सिद्धान्त प्राप्त होता है कि जीवन कैसे जीए और महाभारत करने से जगड़ा होता है बुले जिसके भी गर में महाभारत की कथा होती वहां जगड़े हो जाते है बुले इसलिए देखना जाहे में कोई महाभारत की कता नहीं करता बाकि महाभारत के अंदर जो रहस्य छीपा है ये तो आज सब मिसाइल निकली अगनी मिसाइल पृथवी मिसाइल महाभारत के युद्ध का जो परवा आता शांती परव के बाद इसमें आप पढ़िये एक-एक-एक सस्त्र का रहस्य जो आज बना जो आदी अनादी से महाभारत में है अगनी का आस्त्र वायू का आस्त्र पृथवी का आस्त्र जल का आस्त्र जो आकास को फार देवे, पृथिवी को फार देवे, वो रहाश्य महाभारत में आदी अनादी से लिखा है, वईग्नानी को ने तो उसका खली ट्रांस्लेशन किया, नाम बदल दिया, मिशाइल नाम रख दिया, आज की दुनिया के अनुकूल, बाकि उसका सही रहाश्य भारत में छिपा है, सुदर्शन चक्र क्या है, भीम की गदा क्या है, अर्जुन का गांडीव क्या है, महा भारत जैसा तो कोई काप प्या देई, लोगों की मानसित्ता खराब हो गई कि लोग सोचते कि ये पढ़ने से, इसकी कठा कराने से, जगडे होंगे नहीं होंगे, जुझा पैदा मिलेगी अंदर से, एक बार पूरा पढ़के देखो आप, महा भारत में जो सिद्धान्थ बताए, ऐसा तो कहीं नहीं बताए, खाली युद्ध की कठा है, असा मत समझो आप, पारत की ये कहारी, हाँ, सदियों की है पुरा नेरी, ये ज्ञानगा, विशियों की, विशियों की ये पुरा अमर्बानी, ये ज्यानी की ये गंडा, विशियों की ये मर्बानी, ये विश्य बारती है, वीरों की यार्दी है, ये नित नहीं पुरा ने, भारत की ये कहारी, ये नित नहीं पुरा ने, भारत की ये कहारी, महाफारा कर दो कर दो वीरों की कथा जिसमे है विरत्व से भरा कोई धर्म गरंथ है जो वीर रस को प्रगट कर दे एक एक पात्र देखिए वो पात्र की जिवन सैली देखिए आप धन्दारी कर न इनकी उत्पत्ती देखिए यह सो कवरव कहां से पैदा हुए एक संत्र ने मुझे को बोला रहस्य बताए बोले पांच बांडव का पादरुभाव याने पांचों का जन्म वो तो संकल्प सिद्धी का प्रमान था लेकिन कवरव वो सो कहां से पैदा हुए तो बोले गंधारी रात्री के समय अपने कक्ष में बैठी अपना कारिय कर रही थी अचानक निंद्रा आ गई संत ने कठा कहा यह बहां भरत में नहीं होगी निंद्रा आ गई और घाड निंद्रा के अंदर गांधारी ने स्वपन देखा अपने नित्रों से स्वपन देखा स्वपन में रिशी आए और रिशी ने कहा है गांधारी तो पुत्र प्राप्ती के लिए चड़प रही है तेरे मन में जो वासना है अगर वो वासना परिपूर्ण नहीं हुई, तो अधूरी वासना दूसरे जन्म में भी तेरा पिछा करेगी, तेरे मन की वासना को विराम देना बहुत जरूरी है, और एक पुत्र के लिए तरपती है, ऐसा नहीं दिखता, तेरे मन में अनेक पुत्र की वांचा है, तू यह मुझे को एक सत्थफुत्र हो, अगर एक सत्त पुत्र चाहती, संकल्प मात्र से देता, लेकिन तेरे मन में तेरे भीतर की गहराई में अनन्त पुत्र की वासना है, यह ज्यादा पुत्र चाहिये, तो हे घंधारी एक काम कर सो मिट्टी के घड़े और सो सुवर्ना के घड़े मंगाओ यह सब सोपन में हो रहा है बाद में घंधारी नहीं उसको क्रिया बाद में करी लेकिन जो जो दिखा संच बोले सो घड़ा लाओ मिट्टी का और सौ घड़ा लाओ सुवर्नका जो आगे के सौ घड़े मिट्टी के लाए इसमें भरो जल गंगा जल पूरा और सुवर्नका जो सौ पात्र आया था उसमें डालो गरत गरत याने घी सौ घड़ा पानी से भरो और सौ घड़ा घी से भरो बिलकुल छला छल भर दो और जमीन में गाड़ दो एक तरफ जल का घड़ा गाड़ो बिच में रस्ता रखो एक तरफ सोने का घड़ा गाड़ो ए घंधारी लक्ष देना जब तू जल घड़े में डाले उसका मुबंद करे उसको जमीन में प्रवेश करावे तब किसी की द्रश्टी नहीं पढ़नी चाहिए तेरे को कोई देखना नहीं चाहिए तेरे मन में ऐसी आकांसा ऐसी संका भी नहीं आनी चाहिए कि मुझको कोई देख रहा है इसलिए ये करने से पहले चारों तरफ द्रश्टी घुमा लेना कि मेरे को कोई देखता तो नहीं अमुक अनुष्ठान अमुक मंत्र ऐसे है जो जोर से नहीं बोले जाते है मन में बोलना पड़ेगा जोर से अगर बोलोगे तुरत उसका प्रमान मिलेगा उसका वाईपिरसन तुरत बता देगा वो अमुक मंत्र एकदम गुप्त बोलना पड़ेगा यहां तक होज भी मत खोलो और मंत्र बोलो जिसको अगोर मंत्र बोलते है जो साबरी विद्या का मंत्र है एकदम छोटा-छोटा मंत्र है बहुत सक्ति वाला मंत्र उसमें एक तो मारूती का है जो मंत्र साडंगपुर के हनुमान जी से मिलता जुलता है साडंगपुर के हनुमान जी का प्रधान मंत्र है ओम नमो हनुमंते भया भंजनायो सुखं कुरू फट्र स्वाहा क्या साडंग पूर के दादा है अभी मैं बोलता हूँ तो दिख रही है पुरी छबी मिले को दादा की छबी दिख रही है महावीर बिनवव हनुमाना राम जासु जश्ट आप बखाना प्रनवव पवन कुमार खलबल पावक ज्ञान धन जासु रदयागार वसही राम सरचाप धर कुंद इंदु समदेह उमार मन करुणा अयन जाही दिन पर नेह करऊ पुरुपा मरद नमयन अतुलित वलधामं है मशैलावदेहं दनुजवन कुशानं मज्ञानिनाम ग्रगणियं सकलगोन निधानं वानरानाम धिशं रगुपति प्रिय भत्तम वात जातम नमामी क्या जूप है बीज मंत्र जो आपकी पुरुव खांदेश की कूल देवी है वनी देवी हम अमारे चंद्रकान भाई जो आपको संगीत के माध्ये से मैं बोला ने मैं कथा जरूर कर रहा हूँ आपको रस जरूर आ रहा है लेकिन मुझको कथा करने में ज़्यादा रस तब आता है जब ऐसे संगीत वाले भाई मिलते हो ऐसा सहकार देने वाले आत्मा मिलते हो तो कथा में और रस आता है यह राजु भाई है पहला नमबर में देखो कौन सा इंश्युमेंट उसको नहीं आता वो ही सोचने की बात है वो सब बजाते हैं सब बजाते हैं एक दिन रात को बारा बजे गिरिनार के मेले में मेरे को मिल गए, याद है राजुबाई, कपड़ा बपड़ा माथा पे लगाया जलाराम बापा जैसा, एक हाथ में स्कीकर का बॉक्स और एक हाथ में बेंजो, मैं दूर से देख लिया, राजुबाई है, राजुबाई खु सुख में रहे, खुब दिल से दुआ देता हूँ, दूसरे हमारे चंद्रकान भाई जो बच्पन से मेरे साथ एक रिष्ण सुलामा जैसा हमारा रिष्टा है, पहली कथा से लेके आज तक ऐसी कोई कथा ना हुई, जिसमें चंद्रकान भाई ना हो, मैं बहुत दूआ करता हूँ, एक हरसत भाई करके इनका हमारा मित्र था, हम अयोध्या भी गए थे मुरारी बापो की कथा में, चित्रकूर बहुत गुमे थे, वो भगवान के धाम चले गए वो, और हमारा चंद्रकान भाई हमेशा कथा में आज भी और और भी उनका कोई कर्म है नहीं, यह कोई धंदा, कोई दुकान नहीं करते, यही कर्म है उनक कहीं भी कथा आई, भजन आया, सप्ता हुई, खुद भी कथा में आनन्द लेते हैं और हजारों को आनन्द कराते हैं, ऐसे हमारे चंद्रकान भाई राणा, मैं खोब आशुरवात देता हूँ, भगवान आपके परिवार को सलेव सलामत रखे, आनन्द में रखे, और आज पहली बार में जिनका दिदार कर रहा हूँ, क्या ना, दिपक भाई बारोट, सवराष्ट ना, दिपक भाई बारोट, वा, हमारे लक्षमा भाई बारोट परसो आएंगे, वा, दिपक भाई बारोट, बहुत आनन्द आया, मेरे को बोला कंकिश्वरी मानता के साथ बैठते है, बहुत आनन्द आया, आप भी मेरे को भजन में साथ देते हो, बस यही जीवन संतों के भीच में पूरा करो, कथाओं में पूरा करो, कोई वस्तों की कमी नहीं आएगी, खर्चे न खुटे, वांको चोर न लूटे, दिने दिन बढ़त सवायो, पायो जी मैंने राम रत पायो, इस रूपिया पैसा तो लाखों पती कमाते और कमाने के बाद भोग भी नहीं सकते और मर जाते। दान नहीं दे सकते, किसी का काम नहीं कर सकते, किसी को दो रुपया नहीं दे सकते, क्या काम की वो लक्ष्मी, बहुत लखपती है चौपडा में, क्या काम के बच्चे भरष्ट हो गए, बाप के सामने बेटा सराप्ती के आता है, बाप का अपमान करता है, क्या करेगा तेरी स पतिको तू न कभी दान न कभी पुन्य जो करेगा उनका उपहास यह हमारे प्रताफ भाई वावाव नाम बुलता हूं मन भर जाता है नामज जिनका प्रताफ है चारो जुग परताफ तुम्हारा है परसिद्ध जगत तुझी आरा प्रताफ भाई का नाम देखो अनमान चाल और वो भी दूज खरीद के लाते खुद की गाई बैस नहीं है खरीद के दूज लाना और विक्री करना बेचना और थोड़ी सी जमीन है मैं 25 चान से आ रहा हूं यहां मैं जब से यहां आया हूं तब से आज तक दोनो टाइम का दूज प्रताफ भाई का पीता हूं मैं रो प्रताफ भाई साड़ा पांच लाथ रुपिया का दान दिया इनके लिए ताली बजाओवा हाला कि इतनी बड़ी रकम इनके शक्ति के बहार का भी सई था जब बो लेकर आये पैसा तो मैंने पुछा प्रताफ भाई मैं जानता हूं आप एकावन जार रुपिया देदो इ मैंने संकल्प किया बीच साल के बाद मेरे गुरू की वानी मेरे कान में पड़ेगी बीच साल के बाद हमारा बापो कथा कर रहे तो मैं इसमें से एक रुपिया कम नहीं करूंगा देही दूंगा आपको शाड़ा पांच लाथ रुपिया मैं बोला कहां से लाए असत्य मत बुले दो धाई लाख रुपिया का मक्का है मेरी खेच में मक्का खड़ा है बेश दूंगा दो धाई लाख रुपिया तो मिल जाएगा और बाकी का तीन साड़ी तिन लाख व्याज से उठाया दो तका पांच तका जो होगा वो ब्याज से उठाया और साड़ा पांच लाख रुपिया में देता हूँ मैं ये समझता हूँ कि कोई करोर पती करोर का दान देवे ने प्रता भय के दान के सामने खतम है उसका दान कोई मुल्य नहीं है उसके दान का क्योंकि जितने बड़े-बड़े लोग है न भीतर से बड़े हंकारी है बहुत हंकारी है सुन्य में थे आज पचीस साल में एकदम उपर चले गए तो कलेजाज बदल गया जब छोटे थे न बहुत प्यारे थे वो भगवान ने उनको प्रभूता नहीं देनी चाहिए थी कुछ नहीं था बहुत अच्छे थे वो लोग बोली में, वानी में, वहवार में आज रूपिया मिल गया नक्स सिखा तक का पुरा शरीर बदल गया वानी बदली, वहवार बदला क्या काम का तुमारा लट्ठो रूपिया जो रात को सांती से सोने नहीं देता हम और आप बहुत सुखी है जो रात को सो गए, तुरत निंद आ जाती लखपती तो गोली खाते गोली निंद की गोली तो भी निंद नहीं आती क्या काम का ये धन जो हम से परमार्थ न करावे अहंकार से फुले फले हो कोई अच्छा कारिय होगा तो पीछे भागते हो और जो कारिय करता उनका उपहास करते हो ये प्रताब भाई को गाउं के लोग बोलने लगे और गाउं के लोग उसको बोलने लगे मेरी पुर्सार्ट की लक्षमी दी आपको क्या है आप क्यू मना करते फिर भी लोग बोले नहीं ऐसा नहीं देना चाहिए पांच लाख रुपया घर में लगाता तो मकान बन जाता पांच लाख रुपया में शोटी दुकान खुल जाती बावा को देने का क्या मतलब कौन सा कल्यान हो जाएगा तेरा तब सुनने के बाद प्रताब भाई का मगज गया और वो बोले सुनो गाउं की हर एक जंता सुनो आज के बाद अगर मेरे गुरी की सेवा करने का कोई मौका आया अगर मेरे पास संपती नहीं होगी मेरा घर बार और खेती भी बेच दूंगा और गुरू की सेवा करूंगा इसको बोले दान इसको बोले दान मेरे गुरू के लिए रुपिया पैसा चोटी बात मेरी संपत्ती भी बेच दूंगा लेकिन गुरू की सेवा का मौका नहीं छोड़ूंगा इसको बोले दान लखपती तो लाक रुपिया देता है तो पीछे जोता है, मैं बहुत भाव से, अलाकि मेरे शिश्य है, मैं मंत्र किसी को नहीं देता था, लेकिन कौन सी हिंमत आ गई मेरे में, आज तक कि मेरे गुरु भगवान ने मुझको मंत्र देने में 28 साल लगाए थे, 28 साल तक मेरी परिक्षा करी मेरे गुरु ने, बाद में मेरे को दिख्षा प्राप्त हुई और मैंने गुरु जी को बोला था भगवान जितनी देरी से आप मंत्र दोगे न तो एक दिन कुछ अमंगल घटना घट जाएगी मैं बोलता था मुझको जल्दी दिख्षा दो भगवान बोलते थे नहीं समय आएगा तब दूंगा हर गुरु का दिन है मैं मंत्र मांगूंगा अगर भगवान ने मंत्र नहीं दिया तो मैं मेरी काया नर्वदा में छोड़ दूंगा मैं सरीर छोड़ दूंगा नर्वदा में बाकि आज नहीं मानूंगा अठाई साल से में माना आज नहीं मानूंगा और भगवान ने मेरी वासना पू पुकना किसी को दिक्षा देना साधारा नहीं है। ये जीवात्मा के पाप और पुन्य का भोगवता। ये जीव जो भी पाप करेगा पुन्य करेगा। उनका पूरा भागीदार उसका गुरू बनता। अगर सिस्चे ने कोई अनुचित कर्म कर दिया तो उसका गंड कभी किसी को नहीं मंतर देता था। लेकिन हमारे अमुरुद भाई क्या आत्मा है अमुरुद भाई की। हर साल जिद्धी बार में आता था यहां डोनों पती पत्नी रो रो के मंतर मांगते थे। रो रो के। एक साल, दो साल, दस साल, पंतरा साल। दूंगा, दूंगा, दूंगा। एक दिन बोले बापुजी ऐसा लगता है कि हमारा सरीर छुख जाएगा और हम बिना मंतर चले जाएगे, आप मंतर देही दो या तो नक्की करो कि हमारा कर्म उजला हो तब हमको मंतर मिलेगा, बाकी तडबाओ मत, शरीर छुख जाएगा हमारा। उनकी आखों में, उनकी बोली में, गुरु मंतर की चाहत मैंने देखी और मैं देने को तयार हुआ, और भी जो भाक्षा आली आत्मा थे, भगवान की कृपा से उनको राम मंतर प्रदान किया है, खोवानन से जब कीजिए, यही जब तो तारेगा, यही मंतर तो संसार से उबारेगा, यह संसार सागर से पार कौन करता, गुरु का दिया मंतर, जब गुरु कान में देते हमारे भारत की परंपरा ह कि कान के मध्यम से, करनेंद्रिया के मध्यम से, गुरु मंत्र का वीज, गुरुजी साधक के शरीर में प्रवेश करा थे। गुरुजी मारा कान मा कई कही गया। गुरुजी मारा कान मा कई कही गया। क्या हतो ने क्या तमे मन लई गया। मंत्र के भीना, कहा था मैं। ये क्या हतों ने क्या आत्मे मने लई गया क्या हतों ने कहा था आपने तहा कहुचा दिया करते नहीं गया दूरुजी मारा कान मा कही गया कुरुजी मारा कान मा कही गया क्या हतों ने क्या आत्मे मने लई क्या हतों ने क्या आत्मे मने लई गया क्या हतों ने क्या आत्मे मने लई गया मैं कहां था अपने कहां पहुंच आया कुरुजी मारा तानमा कहीं गया गुरुजी मारा आदमा कहीं कहीं गला हरी बोल हरी बोल हरी बोल नाज भ्रम्म नाज और बुंद का ये संसार है नाज के माध्यम से सदगुरु सत सिष्च की उत्पट्टी करते है और बुंद के माध्यम से पीता पुत्र की उत्पट्टी करता है नाज भ्रम्म दिक्षा की विधी जब हमारे संतों में दिक्षा विधी होती है समान्य आत्मा अगर वो विधी को देखेगा तो भई खा जाए गिर्जा होम करना पड़ता है सन्यास की विधी बड़ी किसी के देखने से ही आपको भई लगेगा दिक्षा बोले विवेका नंद ने ठाकूर के पास समाधी मागी यह तो ठाकूर है जो काली के वियोग में रोते है हिंदु धर्म और हिंदु शास्त्र में ऐसी कोई साधना ना थी जो ठाकूर ने न की अरे ये दुनिया में जितने भी धर्म है जितने भी मजब है हर एक मजबी की साधना राम कृष्ट परमंस ने की जब बाइबल पढ़ने लगे तो पूरा कृष्टन बन गए जैसे कृष्टन के फाधर लोग कपड़ा पेहनते हैं वाइट कलर का वैसा पहनने लगे राम किष्ट परमंस और सोचने लगे मैं खुद जिसस का आउश हूँ चली साधना जब बाइबल पर आए कुरान पर आए बड़े-बड़े मौलवियों को बुलाया कुरान शरीप की आयात क्या कहती है गिता का स्लोक क्या कहता भागबत का स्लोक क्या बोलता और कुरान शरीप की आयात क्या बोलती पूरा मुसलिम भाई जैसा कपड़ा पहनने लगे जैसे मुसलमन भाई तोपी पहनते है ठाकुर ने तोपी धारन की मुस्लिम का पुरा पहरवेश पहरा और पूरा शरीर, पूरा मन कुरान को समर्पित कर दिया, उनके मूल को पकड़ा, इनके गुरुजी थे, बहरवी ब्रमानी, एक बहरवी ब्रमानी करके देवी आती थी, और एक तोतापुरी नाम के संत थे, जो ठाकूर की गुरु थे, देखा गुरुजी में, कि ये तो संपूर्ण भगवान का हो गया, रामचंद्र परमान्स की जीवन कथा पढ़िये आपका रोम खड़ा हो जाएगा, जिनकी समाध्य आज भी बेलूर मच में है, हनुमान जी की उपासना में डुबाया गुरु जी ने, ध्यान देना, हे परमान्स, हे बेटे, परमान्स बोलते, हे विवेक, अब तु मारूती की उपासना कर, तुन्हे हर धर्म की उपासना की, हर धर्म का अंतिम निचोड तुन्हे प्राप्त किया, अब महावीर की उपासना कर, और ठाकुर डुब गए, मैं हनुमन्त हूँ, मैं अंजिनी का सुत हूँ, मैं अंजिनी का बेटा हूँ, मैं वानर हूँ, मैं कोई मनुष्य नहीं, हनुमान्स भाव में डुबने लग गए, डुबने लग गए, सुबह साम, पेर पे चड़ जाए, पेर के से नीचे कुछ क लगा दे, जमीन के अंदर अपनी काया को रगड़े, मैं मनुष्य नहीं, मैं एक मारूती हूँ, मैं हनमान हूँ, इतनी उपर साधना हुई, कि जैसे वानर को केश होता बाल, परमहन्स के सरीर में वानर जैसा केश आने लगा, यहां का केश बढ़ने लगा, यहां का केश रूप होने लगा शरीर, कैसी उगरता होगी साधना में, परमहन्स का शरीर बदलने लगा, पूरा शरीर वानर की आक्रूती धारन करने लगा, और ठाकूर तो खुद यहीं सोचते थे, मैं हूँ ही नहीं माना हूँ, मैं राम का दूट, मैं राम का सेवक मारूती, इतो बा इतने डूब गए, कि इनकी पीठ में, तीन फूट का पूछडा निकलाया, जैसे वानर को पूछोती है, परमहन्स की पीठ में से, तीन फूट का लंबा पूछ निकलाया, यह साधना की पराकास्टा, देखो तो, एक अदसी का खाली, एक उपास करना है, वहाँ हम धुरू होंगे, ऐसे मिल जाता भगवान, एक लोटा जल चड़ादो, शंकर के उपर संकर प्रसन हो जाएंगे, जो फूल चड़ादो, कन्या प्रसन हो जाएगा, तू का रास्ता नहीं, रिसी मून्यों ने हड्डी दार दी, फिर भी नहीं प्राप्त हुआ, तेरा एक लोटा जल स बोले बेटा, साधना, भजन, उपासना, मैठ मेरे सामने, और दूज पी, और ये पिया हुआ दूज, जब तुम दूज पिएंगा, तो तेरे गले में से उसकी धारा अंदर जाएगी, तू शरीर को इतना सुखा दे, कि मैं देख सकूँ कि तेरे गले में से दूज की धार गई, इतना सरीर खतम कर, उस दिन मानूंगा कि तू भजन करता है, उस दिन मानूंगा कि तू साधना करता है, ये दो फूल और दो बिली पत्र में मिल जाता होता, तो कौन नहीं चणाता बिली पत्र, कौन नहीं चणाता लोटा जल, कौन नहीं चणाता भगवान को फूल, हमारे गुजराट में महान कथाकार हो गए भगवान को प्यारे हो गए राम भगत हमारा चंदरकान भाई बहुत संगत किया राम भगत के साथ उनका लिखा एक बजन है हूं गांडोन थीरे हूं गेलोन थीरे हूं गांडोन थीरे हूं गेलोन थीरे ये भगवान बोल रहे हैं, कोई कवी नहीं बोल रहा, यो कोई पागल नहीं है भगवान ये हूँ गांडो न फीरे, हूँ गेलो न फीरे उं गाडो न थीरे, उं गेलो न थीरे एकोई न चेतरो चेतरामु ये वो खोडो न थीरे उं गाडो न थीरे, उं गेलो न थीरे उं चेतरो चेतराम ये वो गो न थीरे उं काई गाडो न थीरे, उं गेलो न थीरे एकोई नो छेतरो छेतरा वू ये वो भोडो नतीरे, वू गांडो नतीरे, वू गेलो नतीरे, कोई नो छेतरो छेतरा वू ये वो भोडो नतीरे, वू गांडो नतीरे, वू गेलो नतीरे चार पांच पुश्पले ने मंदिर मायावता चार पांच पूले ने मंदिर मायावता लोटरी ने टिकी तो ने मानता मनावता ये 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 लोटरी ने टिकी तो ने मानता मनावता इवा चार फूले पाँच लाठ देतो न थीरे, हूँ गांडो न थीरे, हूँ खेलो न थीरे इवा चार फूले पाँच लाठ देतो न थीरे, हूँ गांडो न थीरे, हूँ खेलो न थीरे भगवान कई गांडा नहीं है, भगवान को पूरा हिसात किताब मालू में गए शंकर के मंदिर में एक लोटा जल चड़ा दिये, चालो शंकर खुश हो जाएंगे कोई चिंता ने, दो लोटा और दूज डाले, और दो लोटा दूज डालने के बाद, शंकर को कहते हैं जजमान लोग, ए भोला, ए देवो के देव महादेव, तेरे खजाने में क्या कमी है, कोई कमी है क्या तेरे पास, कैलास तो बहुत बड़ा है, वहां हिरा मानेक मूती की खान है, मैंने पांच फुल चड़ाया, दो लोटा जल चड़ाया, दो लोटा अगर संकरदादा तुने कुरुपा करी और पांच लाग की लोट्री में मेरा नंबर लग गया, तो मैं एक लाग का दूज तेरे पर अरपन करूंगा, लेओ, भगवान कई गांडा से, तने पांच आपन पसी तु एक रुप्याना दूज मा माना सरीप रभिषेक करे, यह करता है, एक लाग मुझ दूज लएने और बही जाओं तो मने कौन रोके, मुझ बही जाओं अंदर, सलाप, मेरे को कोई रोकता है, के भी भगवान ने कैसे बानते है बगवान, यह मारा छोकरा का लगन बाकी है, मेरा छोकरा को अच्छी पत्नी नहीं मिलती, बोड़ा ना कोई दम नहीं, छोड़े उसको, चार पांच फूल लईने मंदिर मा आवता, लोटरी नी ठीकी तो नी मानता मना आवता, पन भगवान सुनके, पांच फूले पांच लाक देतो न थी, भगवान गांडो न थी, यहने खबर छे, मारा बनावेला मुझ ने बनावता, मारा बनावेला मुझ ने बनावता, मारा बनावेला मुझ ने बनावता, कर्भ मादी देला कॉलने बुलावता, कर्भ मादी देला कॉलने बनावता, मारा बनावेला मुझ ने बनावता, इतले डूब गए ज्वाकूर मारूती मारूती मेरे शरीर में मेरे रोम रोम में मेरे नक्स सिखात की काया में ऐसा कोई बस्तु कोई जगा बाकी नहीं जिसमें मारूती न हो जब मारूती की साथना पुरी हुई तब पता चला कि परमहंस के पीठ के पीछे इतना बड़ा पूछ निकल आया आये तब पूरी गुरी जी ने हालत देखी गभरा गए परमहंस को देखकर उनके गुरू भैखा गए क्यों क्यूंकि परमहंस का पुरा शरीर वानर की आकुरूती लेने लगा लेने नहीं लगा पूरा मानव निकल गई मानव की आकूरूति और पशु की आकूरूति आ गई केश निकल आये, सरीर की बोली वानी बदलने लगी पीठ में से पूछ निकल आया गुरुजी ने साधना रुका ली क्योंकि तोतापुरी को गुरुजी को बहुत डर था कि और अगर उगर साधना में पड़ जाएगा और पांच्छे महिना निकाला तो उसका पुरा शरीर बंदर का हो जाएगा फिर मनुष्य में लाना मुश्कील होगा अभी रोक लो वही साधना को रोक लिया और गुरुजी ने कहा बेटा एक काम कर ये साधना में तू चरम सिमा में पहुँच गया अब दूसरी साधना कर सकी भाव में डूब जा सकी भाव आज भी ब्रंदावन के अंदर सकी संपरदाई है हज्यारों की संख्या में सकी आ है वो सकी नारी है और गोपी सकी भाव का मतलब गोपी भाव में डूब जाना जैसे गोपी डूबती थी गरीब घर की ग्वालन गरीब घर की गोपी का न उसके पास धन था न इश्वर्य था न कोई वैभाव था ना कोई पद्प्रजिष्ठा थी एकदम अगनानी ग्रामीन कोई बड़ी-बड़ी कॉलेज में पढ़ने वाली गोपी थोड़ी थी अक्षर ग्नान भी नहीं था जिसको अक्षर ग्नान बोले वो भी नहीं था ग्रामीन लेकिन गोपी का एक-एक सिद्धानत भागवत में देखिए एक-एक सिद्धान जो गोपी ने करें किश्णा को परवश कर दिया गोपी ने गोपी कहती थी नाच नाचना पड़े गोपी कहती थी मखन खा खाना पड़े परवश कर दिया कृष्ण को परवश कर दिया हाला कि ग्रामेन थी निरक्षर थी हमारे काठियावार में ग्रंडा सती और पानबाई एक ग्रामेन महिला क्या उसने तत्व ग्यान के भजन बनाए उसकी पुत्र भदू थी पानबाई और पानबाई को ग्रंडा सती अपने भीतर में आये हुए संकल्प के सब्द को पेश करती थी हे पानबाई सुन ना मेरे में वेद का ग्यान है ना उपनिशत की परिभासा में जानती हूँ ना कोई स्लोक इत्यादी जानती हूँ लेकिन मेरे वितर जो चैतन्य है वो चैतन्य के माध्यम से जो शब्द मिलता है वो मैं तुछको बताती हूँ और गंगा बाई का एक जन देखो, आज भी इनकी समाधी काठ्यावाड में पूजी जाती है, एक तरफ गंगासती की समाधी, एक तरफ पान बाई की समाधी, ग्रामी महिला जिसको कोई ज्ञान नहीं था, कोई बड़ी भुमीका में नहीं थी वो बाई, समान्य नारी, लेकिन तत्व ज्ञान दिया मेरु तो डगे जेना, जील नारगे पानवाई, बागीरे पडे भर मान ले, मेरु तो डगे जाहे पहार जी चाहे चोपी संकल्प नहीं निगना चाहिए निगना चाहिए निगना चाहिए निगना चाहिए विजडीने चमकारे मोतिडा करो पानवार। अच्चानक आंधारा थार। विजडीने चमकारे मोतिडा करो पानवार। अच्चानक आंधेरा हो जाएगा। अच्चानक आंधारा थार। जोत्रे जोता मादियो सो वयारे जासे पानवार। जोत्रे जोता मादियो सो वयारे से पानवार। एक जीस हजार सतो कार खाते। जाने आजरी आवस्तों अजाने पानवार। अधूरी आने नौके बार। गुपत रसनो आखेल छे अटपटो पानवार। गुपत रसनो आखेल छे अटपटो पानवार। आठी में तो तो जनदा। गुपत रसनो पानवार। अचानक अंधारा खाए। अचानक अंधारा खाए। गुपी भी रिलक्षर थी। खाली गुपी का भाव था। मैं जो कहूं वो कृष्ण करे। बिल्कुल ग्रामीन। मैं कहूं कि नाच तो नाचे। मैं कहूं कि मखन चोर क्या। मेरे सोये हुए बालक को जगा। क्या गुपी भाव है। आज भी ब्रज में वो संप्रदाई है। हज्जारो नारी आपको मिलेगी। सफेद वस्त्र परिधान करते है वो लोग। और चार गर की मधुकरी मांके लाते है। वो खाके समय बिताते। लेकिन प्रती पल क्रिष्ण मई हो जाती उनकी। मैं गोपी हूं। मैं कोई सामान्य नारी नहीं। मेरे गर में तो क्रिष्ण रोज आता था मेरे सोये हुए बच्की को जगाता था मेरा मठन चवर जाता था mentre नुक्षान करके जाता था मैंको da सामन्य नारी नहीं मैं गोपी हूँ मेरे सोईये हुए बच्चे को जगा देता है कृष्णा मेरे घर में आके नुक्सान करता है गोपी भाव है मेरे घर में मेरे सोईये हुए बच्चे को तेरा बालक जगा जाता है माता जी ये ये गोपी भाव परम हंस के गुरुजी ने देखा कि ये तो हनुमान बाव में डुब गया अब इसको गोपी भाव में डुबाओ सकी बाव में डुबाओ इज़र राम किष्ट परम हंस सकी बाव में डुब गये पुरुश होने के बावजुद नारी जैसे कपड़े पहने जैसे नारी बस्त्र परिधान करती अखांड सोभाग जेवती नारी का जो चिन्ह है वो सब चिन्ह राम किष्ट परम हंस ने परिधान किया और बोलने लगे मैं कोई नर नहीं मैं मनुष्य नहीं मैं कोई मानव नहीं मैं कनया की गोपी मेरे घर तो काना रोज आता था मेरे घर का मखन चुराता था मैं गोपी हाथ में कंगन अंगोठी साब नारियों का अभुषन परम हंस ने धारन किया खोब डुबने लगे खोब डुबने लगे देखो साधना की पराकास्टा डुपते डुपते इतनी गहराई तक चले गए कि पूरुष होने के बावजुद परम हंस के सरीर में परिवर्तन होने लगा वो जान गए कि मैं पूरुष नहीं मैं गोपी किष्ट मेरे गर रो जाता मैं गोपी, मैं नारी गोपी भाव में इतने डूब गए परम हंस ये सच्ची कथा है, कोई असत्य नहीं है पूरुष होने के बावजुद राम किष्ट परम हंस के सरीर में नारी जैसा स्टन निकलाया जैसे नारी का स्टन होता है ये परिवर्तन, ये साधना की प्राकाश्टा स्टन निकलाया दूज की ढारा फुटने लगे ये को कितना परिवर्तनाया नी तो पूरुस्त थे नारी का चिन्ह का कोई सवाली नहीं था ए साधना की गहराई साधना की पराकाष्टा नारी का रूप बनने लगे आए गुरुजे दिखा ये तो पूरा बदल जाएगा अभी तो शुरुवात है अभी तो नारी भाव का प्रारंब है अगर मैंने उसको नहीं संभाला तो उसका पूरा बदल नारी का हो जाएगा ये साधना की उचाईए कौन बोलता भारत में ये वस्तु अशक्य है अरे भारत में तो जन्म लेना यही महत बड़ी महानता है ये भारत में हमारा जन्म हो गया यही महानता ये डेश में जन्म लेने के बाद कोई दान मत करो कोई मंदिल में मत जाओ कोई तिर्थ यात्रा पे मत जाओ खाली भारत में जन्म धारन करो और भारत में मर जाओ तुम्हारा मोक्ष हो जाएगा तुम्हारे एकाया की गटी हो जाएगी, भारत मा, इसको मा बोलते, जिसके माथा पर बिंदी, जिसके मठे पर बिंदी, याने तिलक, किका, जिसके माथे पर बिंदी, और जिसकी जबान पर हिंदी, उसका नाम है थंडूस्तानी एधरती है जारुशी मुनी जब ते प्रभुनाम की माला यहां हर बालक एक मोहन है और राधा एक एक बाला जाहं सद्लिया है जाहर दर्म का पदपद लगता देरा वह भारत देश है मेरा वह भारत देश है मेरा जाह डाल डाल पर सोने की चीलिया करती है बसेरा वह भारत देश मेरा वह भारत देश मेरा जाह आजमान से बाते करते मन्बिर और स्वाले जहा आशमान से बाते करते मन्बिर और स्वाले जहा आशमान से बाते करते मन्बिर और स्वाले भारत माता मा का दरज्जा दिया भारत को विश्व में ऐसा कोई देश नहीं जिसको मा कहा जाए भारत मात्रुजे वो भवरा जादम का यमुना श्रिश्ण और का मेरी बहती जाए जहां सूरज सबसे पहने आके डाले अतना देरा वो भारत देश है मेरा वो भारत देश है मेरा जहां डाल डाल परशों में दिसकिलिया करती है बसेरा वो भारत देश है मेरा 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 भारत में तो जन्म लेके मर जाओ तो भी मोक्ष है ये रिशी मुनियों की धर्ती पीर पैगंबर ओलिया की धर्ती जो धर्ती में जगत का बाप चौबीस बार अवतार लेकर आया गवरव करो कि हम भारत वासी है छाती भुलाओ हम भारत के वासी है भारत मेरी मा मर जाओ मिट जाओ इसके लिए तो अपने देश के लिए जान न्योच्छावर कर देने की शक्ती रखना थी है भारत देश में अश्चक्य कुछ है ही नई आये गुरुजी परमहनुस की स्थिती देखा गबडा गए तुतापुरी गबडा गए अब इसको समान्य स्थिती में मेरे को लाना पड़ेगा फिर तो बहुत लंबा चरित्र कहने का मिलार्थ केसी सद्रा में शक्ति है कितनी प्रबल ताकात है जीव जीव भाव से उपर उठकर शीव हो शकता है अगर भक्ति का करम करे तो जीवात्मा खत्म हो जाएगा शीवात्मा का निर्वान हो जाएगा अहम निर्वी कल्पो निराकार रूपो विभुर्व्याप्त सरवत्र सरवेंद्रियानाम सदामे समत्वं न मुक्तीर न बंदह चिदानंदरूपः शिवोहम भगवान का देश है भगवान का प्रदेश पीर पैगंबर ओल्या का देश है भारत यहां तो जनम लेके मुर्त्य हो जाए तो भी मोक्ष छले अंत में रामकृष्ण परमहंस को गले का कैंसर निकला बुले परमहंस को कैंसर की गांट थी बहुत बड़ी गांट थी गले में काया तरप रही थी दिवेकानन 2480 गुरुजी की सेवा में गुरुजी जादा वेदना तो नहीं है मैं आपके सन्मोख हो प्रति पल मैं आपको देखता रहूंगा गुरुजी परमहंस ने अंतिम परिक्षा लेने की कोशिस की अधिकार तत्व की जागरुति के बिना महापुरुष किसी को अपनाती ही नहीं है किसी संत की द्रश्टी में जाके बस जाना किसी साधुपुरुष की छाती में जाके अपना स्थान ग्रहन करना साधारन नहीं तुम्हारे चम्डे के भीतर छुपा तुम्हारा मन क्या कह रहा साधू वो भी पकड़ेगा तुम्हारा हाउभाव नहीं पकड़ेगा तुम्हारी बोलीवानी नहीं पकड़ेगी तुम्हारे शब्द की पीछे जो छुपा मन वो मन में कौन सी हलचल है साधू पकड़ लेग किसी को भी प्यार करो तो निर्मल रदेश से करो कपट से मत करो बितर कपट, बितर पाप, बितर हंकार और नाटक बताती हो प्यार का कहां तक शिपा पाओ गया निर्मल जन्मन सो मुहे पावा सुंदर कान में बगवान कहते है मेरे को दोवस्तु प्रिय नहीं है भगवान को दोवस्तु अप्रिय निर्मल जन पहले सबत पकड़े निर्मल जन जन याने मनुश्य भगवान बोले मेरे को निर्मल मनुश्य चाहिए अब निर्मल मनुश्य मिलेगा और मन का कुटील होगा तो बगवान के सिद्धान्त में नपास हो जाएगा बगवान की वानी बोलती मेरे को कौन आदमी प्राप्त कर सकता बगवान तक कौन पहुंच सकता जो निर्मल जिसके रदे में कोई पाप ने ये ने दुराचार ने निर्मल जन खाली निर्मल मनुष्य हो जाना परियाप्त नहीं है ध्यान दो निर्मल जन मन दुष्रा सब्दाया मन याने निर्मल जन याने पवित्र शरीर खाली पवित्र शरीर होना परियाप्त नहीं है मन भी पवित्र होना मूल गंड़गी तो मन में है मन इवन मनुष्यानाम कारणं बंधमोख्षया मूल काट तो अंदर है बाहर नहीं है मन इवन मनुष्यानाम कारणं बंधमोख्षया निर्मल जन मन सो मोहे पावा भगवान की वानी है जो मनुष्य नक्से सिखा तक निर्मल बन गया जिसके भीतर का पाप चला गया इसा पवित्र आदमी मेरे को प्राप्त कर लेता और दो आदमी मेरे को प्राप्त नहीं कर सकते वो कौन निर्मल जनमन सो मोहे पावा मोहे कपट छल छिद्रन भावा ना कपट भाता ना छल छिद्र भाता जिसके भी भीतर में ये कपट की संगना होगी, वो परमात्मा से दूर हो जाएगा, तो आतो निर्मल परमंस, अपार वेदना हो रही है, नरेन, मेरा रक्ट निकलता है, नरेन इसको साप करो, नरेंद्र यानि विवेकानिंजी, गुरुजी का रक्ट साप करते थे, कपास से, जरा भी इनको वेदना नो हो परकार का संपुर्ण ध्यान रखते थे, एक दिन अंतिम परिक्षा लेने का निर्णाई किया, पात्रता निर्वान हो गई, तो गुरुजी परिक्षा करेंगे, बिना परिक्षा अपनाएंगे ने, डेख लिया, कि आज अंतिम का सुटी कर ल आगते थे परमुंस की, और आगना लेते थे परमुंसी, आप आदेश दो, तो हम सरजरी करके, यानि ऑपरेशन करके, ये कैंसर की गांट को निकाल देंगे, तो आपकी वेदना समाथ हो जाएगे, परमुंस मना करते थे, नई, मैं यह नहीं चाहता, मेरे सरीर को कोई सपर इस भी मत करना, मैं यह चाहता ही नहीं हूँ, मेरे मानस में कोई दुसरी बात आई है, दोक्टर, तुमारी बात तुमारे पास रखो, दोक्टर को विदा किया, रत्री का समय है, विवेका नन्द ठाकूर के चरण की सेवा कर रहे थे, अचानक ठाकूर ने आवाज दी, वि पत्र मंगाया, यह गाठ थी बड़ी, कैंसर की गाठ, अपनी अंची मुंगली का नाखून मार दिया ठाकूर ने गाठ में, याम चंद्र परमंस के, अंची मुंगली का जो नाखून था, वो नाखून बुले मार दिया गाठ में, और कैंसर की गाठ को ठार दिया परमंस मे और जो गाँठ फटी तो वो गाँठ में से जो विकुर्ट पदार्थ निकला कैंसर का जंच निकला, रक्त निकला, माउस निकला वो सब पात्र के अंदर भराया वो जो तपेली पात्र मंगाई थी उसने उसने बर दिया पहले मारा फ़ोर दिय फिर ऐसा किया तो पूरा ऐसा खीच-खीच कर, खीच-खीच कर, तपेली में डाल दिया पूरा पदार्थ, जो बल कैंसर का, रियक्शन पैदा करने वाला पदार्थ था वो, उसमें रख्त थे, जम्स थे, खुन था, आधा पात्र भर गया, और जैसा पात्र भरा, उस इक्षन, गुरु मार नहीं किया, कोई विक्रुती की कल्पणा न लाए विवेकानन, और जै गुरु महराद की जै, गुरु महराद की जै, ऐसा बोलते बोलते, तपेली के अंदर, कैंसर का जो विक्रुत पदार्थ निकला था, वो पूरे का पूरा विवेकानन्द के पेट में चला गया, जब नारायन भगवान दवा खाने में थे, मैं दस दिन वही था भगवान के पास, बडोद्रा के दवा खाने में, फिर ले आये ताच्पुरा, रात्री के समवई में उनके मूँ से ब्लडिंग निकलता था, तो नर्स आती थी, और नर्स वो मूँ में से जो खुन निकले, उसको कपास इसे साफ करती थी, और फिर कपास जो खुन से लट्पत हो गया, वो एक छोटा सा टब रखा था, उसमें डाल देती थी, रात्री के पांट दस बार खुन निकलता था, तो दसों बार वो रू से सफाय कर देती थी, और खुन वाला रू डिबबा में डाल देती थी, एक दिन, मैं तो बाहर में तो सोता ही नहीं था, मेरा मानवृत्ती ध्रस्टी मेरे गुरू में है, मैं वो ही छाकता रहता था थ चल रही है रात को ठीक 11 सारा 11 बजे वो नर्स वो जो टपेली में भगवान का विक्रुत पदार्त का कपास था वो कच्रा पिटी का जो डबा आता है उसमें फैंकने के लिए आई वो मैंने देखा जिए भगवान के रूम से वो निकली आधे रस्ते में मैं खड़ा रह गया ठैरो बेन मेरे को दे दोए क्या करोगे आप अब यह आपका तो विशह ही नहीं है मैं कैसे समझाओ आप फिर भी यह तो कैंसर का विक्रुत है सब यह यह फून वाला अंदर सरीर में क्या उंसा रोग है क्या है क्या मालों यह कोई रखता है इसको तो जमीन में गार देना पड़े अथ्वा तो जला देना पड़े यह मेरे सद्गुरु के सरीर में से निकले हुए रक्त की निशानी है यह फैकी नहीं जाती पूजा की जाती ये फेका नहीं जाता, पहले बोला तेरा विशा ही नहीं है, तो क्या जानेगे, क्या मालूम पड़ेगा तुम, मैंने रख लिया, मैंने रख लिया, जब मेरे साथ भगवान रेते थे, पाटवान छेशे महिना रेते थे, हर गुरुवार को नाखुन काटना, मैं इतना गबर करते ही, क्योंकि मक्खन जैसा कोमल शरीर, जिन्होंने पचासो साल से अन्द नहीं खाया था, शरीर ऐसी कंचन वरणी काया मैंने कहीं नहीं देखी, तेज पुंज, सुर्य जिसके सामने जांखा पड़ जाए, आयसा तेज, ब्रह्म तेज, बहुत, बहुत संभाल संभाल के मैं आमन्या करता था, एक दिन आमन्या करके, नाखुन का रत्ती पर टुकड़ा भी मैंने बाहर नहीं रखा, एक कपड़ा में बांद दिया, हर पं आमन्या कराते थे, बाहर लाते थे, धीरे हाथों से पहुंश दालते थे, फिर कंगा लगाना, वो भी एक दम धीरे से, ऐसी काया ही आपने नहीं देखी होगी, एक दम धीरे से, जैसे जैसे केश के अंदर कंगा जाता है, कंगा को बाहर निकल देता था, तो कंगा के अंद वो बस तुका संगरह करते हैं अरे बगवान ये तो आपके शरीर का है विसर जन का तो सवाल ही नहीं है उसको कहीं रखना वो तो सवाल ही नहीं है क्या करोगे आप ये मेरी नीधी है ये मेरी संपत्ती है ये मेरे लिए सब कुछ है इसका क्या करो मैं आज भी है मेरे गुरू नहीं इसलिए पागलपन कहेगा, उनको क्या मालूम, उसको क्या मालूम, प्रसुती की पीड़ा, बांच नारी क्या जाने, जो नारी के घर्ब से एक भी बच्चा नहीं आया, क्या मालूम वो नारी को, कि प्रसुता की पीड़ा क्या होती हो, जिसका विशई होता वो ही शद्गुरु को अपना संस्कार बनाओ, उसी के माध्यम से तो हमको बगवान में मिल्ला है, गुरु वधारिया सब कोई वधे, नहीं तर वधे न कोई, बिन गुरु रावन ऐसा वध्या, जिसने पल में लंका खोई, सौने की लंका जलके बश्म हो गई, नि तो जिसके बश्मे देवता लोग थे, ग्रह नक्षत्र जिसके बश्मे था, उसका नास होगा कभी, नव ग्रह, रावन ने बंदी बना के रखे थे, सनी महराज को सोने की साकल से बाढ़ा था, जो सनी की पनूठी अगर किसी पे आ जावे, तो मनुष्य खतम हो जावे, वो सनी नाम के ग्रह को, सोने की साकल से बाढ़ के रखता था, रावन, नौग्रह 27 नक्षत्र ये सब जिसके वश में हो देवी देवता यक्षकिंदर्व गंदर्व सिद्ध सुजान सब जिसके वश में हो इसकी कभी मुरुत्ती होगी लेकिन राम विमूख असहाल तुम्हारा मंदोदरी कहती है पती राम के युद्ध के खाली एक दिन बाकी था रात का समय मंदोदरी रावन का चरन की सेवा कर रही है श्वामी एक ही दिन बाकी है कल अगर संधिया का सुरियास्त हो जाएगा तो न तुम्हारा अस्तित्वर हैगा, न लंका का अस्तित्वर हैगा, इसलिए मैं आपकी अर्धांगी नी हूँ, मैं आपकी नारी हूँ, आपके सुख दुख की भागीदारी हूँ मैं, हे पति देव, एक काम करो, सिता सौप दो, सिता जगत की मा, जगत जननी भवानी, जनक सुता जगजन नी जान की अतिसे यप्रिय करुना नी धान की ताके जुगपद कमल मनावाउं जासुक रुपा निरमल मती पावाउं ये तो जगजन की माँ है जनक सुता राम भर्म है राम इश्वर है पतिदेव सीता को सौप दीजिए राम के शरण में चले जाएए राम तो इतने दया के सागर है कि तुमारे हर गुना माफ कर देंगे गले लगा लेंगे पतिदेव इतना करो प्रोधाया रावन को मंदो दरी का तिरसकार किया मंदो दरी का अपमान करने लगा रावन तब मंदोदरी की जिवा से तुल सिदास ने ये चौपाई प्रगट की ए पति देव जो जिवात्मा राम से विमूख होता है सद्गुरु से विमूख होता है परब्रह्म परमात्मा से विमूख होता है उसका क्या हाल होता पति सुनो मंदोदरी कहने लगी है पतिदेव राम विमुख अस हाल तुमारा रहान कोई कुल रोमन हारा कल तेरे कुल में कोई रोने वाला नहीं बचेगा तेरे पूल में अगर कोई मर गया तो पिंड दान देने वाला कोई नहीं बचेगा दे दो सिता, राम को समर्पित कर दो, भगवान से विमूख इश्वर का कोई प्रमान मत मागो, अस्तित्व से तो प्यार करो अस्तित्व का प्रमान मागने वाला आदमी पांस साल का आईश्य उसका खतम हो जाता है जो बनुष्य एक बार ऐसा बोले कि ये दुनिया में भगवान नहीं है ये विश्व में इश्वर नहीं ऐसा सब्द जिसकी जबान में आता है वो आदमी का पांस साल का आईश्य कम हो जाता अस्तित्व से प्यार करे क्या मांगते भगवान भगवान ने कुछ मागा ये तो हम लगाते हैं चप्पन भोग भगवान को अगर चप्पन भोग भगवान खा जावे तो कोई बाप लगाएगा चप्पने चप्पन भोग बगवान उठा गए कोई देगा डिस्रे दिल लेकिन बगवान जानते है मैं इतना सस्ता नहीं कि तुने दिया और मैंने पा लिया बाकि याद्रसित भावना यस्यो सिद्धिर भवती ताद्रसी बनी हुवी घटना पीजा और जहां गुरु महराज का आदेश हुआ वीवे का नजने वो पात्र अपने मुह में लगा लिया और पूरे का पूरा अपने पेट में उतार लिया और उतारते ही समाधी लग गई शक्ति पात हो गया कुंडली महरानी जागरत हो गई ये तो चीती सक्ति का विलास है जो अपरगठ है कुंडली नी बहुत बड़ा विग्नान है ये और ऐसा नहीं है कि जागरत नहीं होती अरे ये जग जाएगी तो आपका संसारत खतम हो जाएगा इसलिए जगाने की चेश्टा भी मत करना ऐसी ऐसी बापतों में कभी नहीं पढ़ना है बाकि ये नहीं होगा ये असलिए बात गलत आज भी ऐसे संत है जो अपनी आखों के माध्यम से शक्ति का आरोपित करते हैं शक्ति अपनी शिश्चे के सरीर में और कुंडली को जागरत कर देते हैं या सट्य नहीं है बस अपनी अपनी पात्ता में रहीए इश्वर से विमोक मत रहीए गुरू परमपरा से विमोक मत रहीए इसलिए मैंने कथा के प्रारम में भी कहा था कि हम सब को पुन्यवान बनाने के लिए, हम सब का पाप काटने के लिए, ये संत भगवान हमारे द्वार पर आये है, तो जितने भी आत्मा बैठो है, रोज दर्शन करोगे, आओ सामको, और महात्मा के चर्लों में दंडवत करो, करोगे रें दंडवत, हाथ हुचा करो, कौन जरूर करो, जरूर करो, ये संत भगवान कोई लेने नहीं आये आपके पास, आपके परिवार को, आपके संतान को, आपके घर के आत्मा को सुखी रखने के लिए आये है, तो मैं बार बार आपको मिनंति करता हूँ, मेरे पास नहीं आओगे तो चलेगा, लेकिन मेरे संत भ मिलेगा, न कोई योगी मिलेगा, कहां से कहां उड़ जाएंगे, हजारों के बीच में से हम जाएंगे, लेकिन जहां जाएंगे, वहां अकेला रहेंगे, गोर जंगल में हम अकेले बैठेंगे, तब चौपड़ावासियों को में याद करूंगा, गोर जंगल में चौपड़ मुझको तब होगी जब आप सब आए साम के समय आज भी बजन संध्या होगी जरूर आओ एक तास दो तास जल्दी आओ क्या कि संतों का दिदार हो जाए साम के समय में भगवन बाहर बैठेंगे जरूर जितने आए हैं जहां तक मेरा आवाद जाता ये मौका मत छोड़ो ये गंगा बहती है सनान कर लो गंगा आई है तुमारे खांदेश में गंगा बह रही है उसमें जरूर सनान कर लो मैं बहुत बहुत आप सब को दुआ करता हूं आशिरवाद करता हूं मैं तो 25 साल से चोपड़ा को दुआ दे रहा हूं आश से नहीं दे रहा हूं कोई भी तिर्थ में जाता हूं कहीं भी जाता हूं मैं रोज पांच माला करता हूं चोपड़ा के लिए पूरा तालुका के लिए और इसमें पूरे तालुका पुरा तालू का ही स्रेष्ट है लेकिन हमारा आकुल खिरा गाउं जहां से आज से टीस साल पहले ये ग्यान की सरीता का प्रारंब हुआ था ये ही आकुल खिरा गाउं से मैं आकुल खिरा को खोब दुआ करता हूँ आकुल खिरा के जुवान बच्चों की टीम जो आने वाले सब स्रोताओं को महाप्रसाद दे रहे हैं जुवान जुवान बालक लोग महाप्रसाद की व्यवस्था बालक लोग कर रहे हैं जुवान बालकों को मैं बहुत दुआ करता हूँ बहुत आशिरवात करता हूँ जो ज मैं। मदिरा पान कभी नहीं करना है। कभी नहीं खाना अकुल खिरा गाउं के उपर मुझ को बहुत आशा है वहां के जवान बच्चों से मेरी वासना जूरी है तो मैं प्रार्थना करता हूं ये सब वस्तु से रहीत होकर माबाप की सेवा करना गुरु माराथ की सेवा करना ये ही सच्चा जीवन है ये ही पवित्र जीवन है अगर ऐसा करके जीवन विताया तो आने वाले समय में भगवान सुख देगा शांती देगा लक्ष भी देगा आज की कथा मैं यहां पर विराम करता हूं ये भगवाई एक बजन सुनाएंगे बाज में आरती करके हम विसर जित होंगे और साम को जरूर पधारो आप दर्सन भी करो और रात्री का भजन भी श्रवन करो ये ही पांच दिन भी चार दिन बाकी है कहां भी जाएंगे कोई पता नहीं चलेगा तो निर्मल जन में निर्मल सरीता में जरूर श्नान करो कछा को विराम देरी से पहले दो मिनिट भरी बजाएंगे रादा, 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 कृष्न, रादा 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 रादा, रादा-्रिष्न्रादा रादा कृष्णा रादा रादा कृष्णा रादा कृष्णा रादा रादा कृष्णा रादा कृष्णा एडेजन सब्सक्रों. रादा कृष्ण रादा रादा कृष्ण रादा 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 कृष्ण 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 रादा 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 कृष्ण रादा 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 कृष्ण रादा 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 सब बैठ चाहिए सद गुरु निदया विना सपने मले ने सत संक्रिपाथाई गुरु देवने चड़े भगति नौरम। गुरु तारो पारे ने पायो गुरु जी तारो पारे ने पायो एन पायो राम एन पायो प्रुथ वीना मालिक है जित मेरे नारो तो अमे तरे आरो तो अमे तरे आरो तो अमे तरे आरो तो अमे तरे अमे तरे आरो ते अमे तरे तने दाना वाले वाले ताव एग वाली तवी ना माली तवी ना मेर तरोन मौ एयार तडिये तवी ना माली तवी ना माली तवी ना मेर तरोन मौ एयार तडिये मौ एयार तरोन मिर तरोन माल्र तरोन मन Бाएए वेयार तरोन मौ एयार तिये कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो के वाज जामीन ने असमाना मदी मुडा भी ना बना नहाँ हमदी आगने फिराए हमदी ने आप में तेरायो वाली वाली जाम्य वाली ठैमी ना माली एजिता में देने तारों तो क्यार कदी एजिता में देने तारों तो क्यार कदी एजिता में तो क्यार कदी श्याम रादे शाम रादे शाम रादे शाम शाम रादे शाम रादे शाम श्याम रादे शाम रादे शाम श्याम रादे शाम रादे शाम श्याम रादे शाम भजाती कदी पाक ने है मा की बाती शादोशन पैतने दिन रादे शाम श्याम रादे शाम श्याम रादे शाम शामारी विदूली धारी पावान शाम पडन शुदामा दीमारति मंशा रधेश लाधेश रधेश नगंते पिश्णा माल के मान भावे बागवक थानित सुत जीगावे राधेश्या मुझा राधेश्या मुझायरा ज्यात राधेश्या मुझावे अभावे दोका में राद शाम शाâm रहा दैशा, रहा दैशा, रहा दैशा आप हम शत्ता रहा जाम तर्थियोृ की आहां निट से पंग Allen आदे शारादम, मुझा के नहादम शाराव शर्तम, रतियार भी हिंचे वावन भावानी, शर्तम नमानी आदे शारादेश, रतिषा, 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 9 keer गादेश, 10-30 परिखने मुझा से शर्तम, 2 covid-19, 10-40 बंधो अदुद। वावन शर्तम भावन शर्तम, क्यमनुत। मैं। शर्तम भावन संत॥ सिवेशन वार्थुशा दीदे चलन्ये त्रम्मके गवोडी नारायारी नमस्तुते आरायारी नमस्तुते वमेव महता चपता वमेव वमेव बन्दू चसका वमेव वमेव विज्या रविणा वमेव वमेव सर्वा महदेव देव काहे नवाचा मनसे प्रियर्वा रूप्रात्मनावा प्रपृतेष्वभावत करो मियाध्यत सकलंपरस्मे नाराया आये थिसमर्पयामे गुरूर ब्रह्मा गुरू वेष्णो गुरूर देवो महेष्वरा गुरूर साप्सात्परब्रह्मा तस्मेष्ट्री गुरू बे नम्हा ध्यानमूलं गुरू मुरू पूरू पूज। गुरुपदं, मंत्रमूलं गुरुर्वाप्यं, मुक्समूलं गुरुकृपा, ब्रह्मानन्दं, परमसुक्रदं, एवलं यानमुर्थी, दन्द्वातितं, गगनस्दसं, तत्वमाच्यादिलक्षं, एकं नित्यं, हिमलमचलं, सर्वदा साक्षिभूतं, भावातितं, ख्रीगुनरहितं, सदुगुरुतं नमामी, सदुगुरुतं नमामी, सदुगुरुतं नमामी, अच्चु अम केश्वं स्रीरामनाराय कृष्नरामो दरम् स्रीरासु देवं स्रीडराम मादवं गोविका बल्डवं स्रीजानकी मनावयरं राम चंडरम् अरे खृष्न वासु देव बक्तीमुति दायकं जंक्राय केष्वाय बुर्य जान कि मनो वड़े राम चन्र म्पजे Hare राम रे रूम राम ररे र traysणा Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Shri Sadguru Devaki Jai, Shri Narayana Bhagavan Kee Jai Shri Krishna Kanayalala Kee Jai, Shri Bhagavata Bhagavan Kee Jai Om Namah Parvati Patay Ara Haramahade Shri Krishna Kanayalala Kee Jai Shri Krishna Kanayalala Kee Jai से स्थित्तारामना महराज की जै नारायन भगवान की जै श्री सद गुरु देव की जै श्री भागवत भगवान की जै नमा पारती पते हर हर महादेव जै यारती जारती जै जै टारती जै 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 की जै जै झाल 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 झाल